नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel learn with Ganesh में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए आधुनिक भारत के इतिहास का ये पहला वीडियो लेकर आया हूँ। हम N C E R T Saar Sangrah के सारे एपिसोड्स के कर रहे हैं और इससे पहले जो है हमने पॉलिटी को कंप्लीट किया है। तो अगर आपने अभी तक पॉलिटी का वीडियो नहीं देखा है तो पॉलिटी का वीडियो जो है ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों, ये जो N C E R T Saar Sangrah की बुक जो आई है अभी न्यू मार्केट में, इसकी डिमांड जो है मार्केट में बहुत ज़्यादा है। इस वजह से शॉप्स पर ये बुक्स अवेलेबल नहीं है। तो कई सारे स्टूडेंट्स, कई सारे दोस्तों का ये मैसेज आया कि अगर किसी के पास ये बुक्स हैं तो प्लीज़ उस पर वीडियोस बना दीजिए। तो दोस्तों, ये मेरा एक प्रयास है कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से कई सारे दोस्तों तक ये वीडियो पहुंचा दूं, ताकि ये इन बुक्स के माध्यम से आप अपनी रिवीजन जो है वो अच्छे तरीके से कर सकें। तो दोस्तों, चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों, हम बात करेंगे modern history, तो चलिए देखते हैं इसको। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है, यूरोपीय कंपनियों का आगमन। तो एक एक चीज़ जो भी क्लियर करना है, मैं एक एक चीज़ को यहाँ पर आपको बताऊंगा, एक एक चीज़ रीड करके दिखाऊं बताऊंगा और इस तरीके से आप अपनी तैयारी को अच्छा कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यापार हेतु समुद्री मार्ग से भारत आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? तो वो पुर्तगाली थे। होता क्या है कि सत्रह मई अट्ठारह चौदह सौ अंठानवे को सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा जो है अपने नब्बे दिनों की यात्रा पूरा करके वो भारत पहुंचता है। और वो किस तरीके कहाँ से पहुंचता है? तो वो समुद्री मार्गों की यात्रा करके पहुंचता है और जिस रास्ते से वो आता है उसे केप ऑफ गुड होप के नाम से जाना जाता है, केप ऑफ गुड होप। तो जब ये भारत में पहुंचता है तो ये भारत में केरल के कालीकट बंदरगाह पर उतरता है और वहाँ पर उस टाइम के जो शासक थे जेमोरिन, वो उनका स्वागत करते हैं। ठीक है, तो इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए इसको आगे देखते हैं। यूरोप से भारत आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज किसके द्वारा की गई? वास्को डी गामा द्वारा। भारत आगमन जो है सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी। कालीकट बंदरगाह के तट पर किसने वास्को डी गामा का स्वागत किया? जमोरिन ने, जो स्थानीय शासक थे। पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम अपनी व्यापारिक कोठी यानी फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? कोचीन में, जिसको हम कोच्चि के नाम से भी जानते हैं। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन नियुक्त हुआ था? तो फ्रांसिस्को दी अल्मीडा। दूसरे जो हुए थे अल्फांसो दी अल्बुकर्क और तीसरे जो थे नीनो डी कुन्हा। तो ये आप क्रम याद रखिएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर बॉक्स में दिया हुआ है, भारत में तंबाकू की कृषि एवं प्रिंटिंग प्रेस को प्रारंभ करने का श्रेय पुर्तगालियों को दिया जाता है। भारत में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना वर्ष पंद्रह सौ छप्पन में गोवा में की गई थी। हिंद महासागर में व्यापार को नियंत्रित करने के लिए शांत या नीले जल की नीति, जिसको हम ब्लू वाटर पॉलिसी के नाम से जानते हैं, किसने लागू करी है? तो फ्रांसिस्को दी अल्मीडा ने। नेक्स्ट, यहाँ पर विभिन्न देशों के खोजकर्ताओं के नाम लिखा हुआ है। यहाँ पर खोजकर्ता एक तरफ और दूसरी तरफ देश। भारत की खोज वास्को डी गामा द्वारा की गई, अमेरिका की खोज कोलंबस द्वारा, ऑस्ट्रेलिया की खोज कैप्टन जेम्स कुक द्वारा और तस्मान द्वारा तस्मानिया एवं न्यूजीलैंड की खोज की गई थी और बार्थोलोम्यू डियाज द्वारा केप ऑफ गुड होप की खोज की गई। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो ये है अल्बुकर्क, अल्फांसो दी अल्बुकर्क। किस वायसराय के काल में गोवा को पुर्तगालियों का औपचारिक मुख्यालय बनाया गया? तो ये नीनो डी कुन्हा के शासन काल में। नीनो डी कुन्हा के शासनकाल में दो घटनाएं और हुई थी। सॉरी, ये जो पुर्तगालियों द्वारा जो है दमन और दीव को अपना अधिकार क्षेत्र में मिलाया गया था, दमन और दीव, तो दीव को जो है वो मिलाया गया उन्नीस सौ पैंतीस में, सॉरी पंद्रह सौ पैंतीस में, और दमन को मिलाया गया था पंद्रह सौ उनसठ में। तो आप इस चीज़ को ध्यान रख सकते हैं कि दमन और दीव जो स्थान था वो किसके किसके अधिकार क्षेत्र में था, तो पुर्तगालियों के। कब मिलाया गया? तो पंद्रह सौ पैंतीस में और पंद्रह सौ उनसठ में। यहाँ पर दे रखा है पुर्तगालियों ने हिंद महासागर क्षेत्र में व्यापार पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए कार्टेज अल्मेडा काफिला पद्धति की शुरुआत करी थी। यानी कि जो हमारा हिंद महासागर का एरिया था, उस हिंद महासागर वाले क्षेत्र में व्यापार को नियंत्रित करने के उद्देश्य से कौन सा पद्धति अपनाया गया? कार्टेज अल्मेडा पद्धति। पुर्तगालियों के पश्चात भारत में व्यापार करने आए डच कहाँ के निवासी थे? तो ये हॉलैंड के निवासी थे, जिसे हम वर्तमान में नीदरलैंड के नाम से जानते हैं। भारत में विदेशी कंपनियों का आगमन, यहाँ पर कंपनियों का नाम दिया हुआ है और इधर देश, और यहाँ पर स्थापना कि उन कंपनियों की स्थापना किस वर्ष हुई, साथ ही साथ में भारत में कहाँ पर इन्होंने अपनी प्रथम फैक्ट्री स्थापित की उसके बारे में भी जानकारी दी हुई है। तो जहाँ कंपनी स्थापित हुई, पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसको एस्टेडो एस्टेडो दी इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, ये पुर्तगाली पुर्तगाल देश से संबंधित था और इसकी स्थापना चौदह सौ अंठानवे में की गई थी। भारत में इसने अपना प्रथम मुख्यालय जो है, प्रथम कोठी जो है वो कोची यानी कि कोचिन में स्थापित की।
अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटेन की कंपनी थी, ये सोलह सौ में स्थापित की गई थी एलिजाबेथ द्वारा, और ये इसने जो है भारत में अपनी प्रथम फैक्ट्री सूरत में स्थापित करी थी जो उन्नीस सौ ग्यारह में स्थापित हुई थी। United East India Company of Netherlands जो हॉलैंड की कंपनी थी, सोलह सौ दो में इसकी स्थापना हुई और मसूलीपट्टनम में अपना प्रथम फैक्ट्री स्थापित किया था। डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो डेनमार्क की कंपनी थी, सोलह सौ सोलह में भारत भारत आई और इसकी स्थापना हुई और त्रावणकोर भारत में इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री त्रावणकोर में लगाई थी सोलह सौ सोलह में ही। वहीं अगर हम बात करें फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की, तो ये फ्रांस की कंपनी थी जो सोलह सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी और सूरत में सोलह सौ अड़सठ में इन्होंने अपनी पहली कोठी स्थापित करी थी। कब? सोलह सौ अड़सठ में। यूरोपीय यूरोपीय व्यापारियों का भारत आगमन का क्रम अगर देखा जाए तो पहले पुर्तगाली भारत में आए और उसके बाद डच, फिर ब्रिटिश, उसके बाद में डेनिश और फिर फ्रांसीसी, और सबसे लास्ट में आने वाले जो यूरोपीय कंपनी है वो है स्वीडिश। तो अगर देखा जाए तो पुर्तगाली जो कंपनी है वो भारत में आने वाली सबसे प्रथम कंपनी के साथ साथ में भारत से जाने वाली सबसे अंतिम कंपनी थी। यानी कि भारत में जो आई चौदह सौ अंठानवे में और गई सबसे लास्ट में उन्नीस सौ इकसठ में गोवा को छोड़कर। ठीक है, तो वो गोवा से कब से कब गई थी? तो उन्नीस सौ इकसठ में। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों तो किस यूरोपीय शक्ति द्वारा भारत से मसालों के निर्यात के स्थान पर कपड़ों के निर्यात को प्राथमिकता दी गई? तो डचों द्वारा। डचों ने जो है मसालों के अतिरिक्त मसाल कपड़ों के निर्यात पर अत्यधिक बल दिया। भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी किसने प्रारंभ की? तो ये डचों ने प्रारंभ की थी। वर्ष सत्रह सौ उनसठ में बेदरा का युद्ध किन दो यूरोपीय शक्तियों के मध्य लड़ा गया था? तो डच और अंग्रेजों के बीच में। और सत्रह सौ उनसठ में जो बेदरा का युद्ध लड़ा गया, इसमें डचों का जो प्रभुत्व है वो एक तरीके से भारत में समाप्त हो गया और उसके बाद में अंग्रेजी जो कंपनी है वो इस्टेब्लिश हो गई। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का सम्राट कौन था? चूँकि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में की गई थी और सोलह सौ ईस्वी में भारत का जो सम्राट थे वो अकबर थे, क्योंकि सोलह सौ पाँच में अकबर की मृत्यु होती है और उसके बाद में उनके पुत्र जहांगीर जो है वो गद्दी पर बैठते हैं।
नेक्स्ट, ब्रिटिश सम्राट जेम्स प्रथम का दूत बनकर भारत में व्यापारिक कोठी स्थापित करने के उद्देश्य से जहांगीर के दरबार में आने वाले ब्रिटिश नागरिक कौन था? तो ये कैप्टन हॉकिंस थे, जो सोलह सौ आठ में ब्रिटिश ब्रिटिश राजदूत बनकर, ब्रिटिश का दूत बनकर जो है वो आते हैं और सोलह सौ आठ में ये पहुंचते हैं जहांगीर के दरबार में। दोस्तों यहाँ पर एक कन्फ्यूज़न ये क्रिएट होता है कि कैप्टन हॉकिंस जो हैं वो आ वहाँ से ब्रिटेन से चलते तो हैं कैप्टन यहाँ पर अकबर के दरबार में आने के लिए, और अकबर का प्रमाण, अकबर के नाम का ही जो है वो पत्र लेकर आते हैं, परंतु जब आते हैं यहाँ पर पहुँचते हैं तो अकबर की उस टाइम पे मृत्यु हो चुकी होती है सोलह सौ पाँच में, और ये सोलह सौ आठ में दरबार में पहुँचते हैं, मुग़ल दरबार में, और उस टाइम पर जो शासक होता है वो जहांगीर होता है। तो जब चले थे तब शासक जो था वो अकबर था, लेकिन जब दरबार में पहुँचे तो उस टाइम पे शासक सोलह सौ आठ में जहांगीर बन चुके थे। दोस्तों ये छोटी छोटी बातें जो है आपको ध्यान रखनी चाहिए। चलिए हम आगे देखते हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत में प्रथम अस्थायी कारखाना मसूलीपट्टनम में सोलह सौ ग्यारह में तथा प्रथम स्थायी कारखाना सूरत में सोलह सौ तेरह ईस्वी में स्थापित की गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेजी अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित कर दिया गया था? तो ये सर जॉन चाइल्ड चाइल्ड्स को निष्कासित किया गया था। एक्चुअली में कलकत्ता के हुगली नदी के किनारे सर जॉन चाइल्ड्स और औरंगजेब के बीच में युद्ध होता है और उस युद्ध में औरंगजेब जो है भारत से सर जॉन चाइल्ड्स को खदेड़ देते हैं। हैमिल्टन द्वारा सफल उपचार किए जाने के कारण किस मुगल बादशाह द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए वर्ष सत्रह सौ सत्रह में महाधिकार पत्र जारी किया गया? तो ये फर्रुखसियर द्वारा, जिसको हम शाही फरमान के नाम से भी जानते हैं। तो शाही फरमान जो है फर्रुखसियर द्वारा प्रदान किया गया था। कब? सत्रह सौ सत्रह में। दोस्तों यहाँ पर बॉक्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना दी हुई है। सोलह सौ इकसठ ईस्वी में इंग्लैंड के राजा जो थे चार्ल्स द्वितीय, उनका विवाह होता है पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से, और इस अवसर पर पुर्तगालियों ने चार्ल्स द्वितीय को दहेज स्वरूप बम्बई जो है वो प्रदान करते हैं। लेकिन सात साल बाद यानी कि सोलह सौ अड़सठ में चार्ल्स द्वितीय मुंबई को दस पाउंड वार्षिक किराए पर जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को वो सौंप देते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम। अगर दोस्तों अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि ये जो वीडियो है, ये जो बुक्स हैं वो उन लोगों के पास भी पहुंच सके जिनको अभी तक ये बुक्स शॉप्स पे नहीं मिली हैं।
तो प्रमुख शहरों के संस्थापक दिए हुए दोस्तों, यहाँ पर शहर हैं और ये इनके संस्थापक हैं। कलकत्ता शहर की स्थापना जो है जॉब चार्नॉक द्वारा किया गया था। मद्रास की स्थापना जो है फ्रांसिस डे के द्वारा किया गया था और नई दिल्ली की स्थापना एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर द्वारा किया गया था। अगर हम बात करें बम्बई, जिसको वर्तमान में हम मुंबई के नाम से जानते हैं, तो इसकी स्थापना गेराल्ड ओंगियार द्वारा किया गया था। यूरोपीय वासियों के लिए सर्वोत्तम शोरा और अफीम प्राप्त का मुख्य क्षेत्र क्या था? तो वो बिहार था। शोरा जो है दोस्तों एक प्रकार का बारूद है जो बिहार के क्षेत्र से प्राप्त होता था। तो ये जो है शोरा और अफीम कहाँ से प्राप्त होता था? ये बिहार से प्राप्त होता था। वर्ष सोलह सौ चौंसठ में फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना किसके प्रयासों से की गई थी? तो ये कॉल्बर्ट के प्रयासों से किया गया। फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई थी? तो ये लुई चौदहवें के कार्यकाल में कॉल्बर्ट की सहायता से फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना सोलह सौ चौंसठ में की गई थी। फ्रैंको कैरों के द्वारा भारत में प्रथम फ्रांसीसी फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की गई थी? तो वो सूरत में सोलह सौ अड़सठ में स्थापित किया गया था। फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने पहली बार भू क्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के विवादों में भाग लेने की नीति प्रारंभ करी थी। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो फ्रांसीसियों द्वारा फोर्ट लुई नामक किला कहाँ बनवाया था? तो ये पुडुचेरी में। पुडुचेरी का जो एरिया था दोस्तों वो फ्रांसीसियों के कब्जे में था और गोवा का जो क्षेत्र था और दादर, दमन और दीव वाला जो एरिया था वो पुर्तगालियों के कब्जे में था। पांडिचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर कौन थे? तो वो थे फ्रांको मार्टिन। पुर्तगालियों को शौली के स्थान पर किस अंग्रेज अधिकारी ने पराजित किया था? तो थॉमस बेस्ट ने। बॉन्डीवॉश के युद्ध में अंग्रेजों ने किसको पराजित किया था? तो ये फ्रांस को। दोस्तों कर्नाटक युद्ध जो है वो ब्रिटेन यानी कि अंग्रेज और फ्रांसों के बीच में लड़ा जाता है और तीन कर्नाटक युद्ध लड़े जाते हैं। तो कर्नाटक युद्ध किनके मध्य लड़ा गया? तो अंग्रेज एवं फ्रांस के बीच में कर्नाटक युद्ध लड़ा गया। कितने युद्ध? तो वो तीन युद्ध लड़े जाते हैं। प्रथम कर्नाटक युद्ध किस संधि के माध्यम से समाप्त हुई? तो एक्स ला सापेल की संधि से। दोस्तों ये जो संधियां हैं यहाँ से आपको याद करना होगा क्योंकि संधियों से क्वेश्चंस अक्सर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर कर्नाटक युद्ध दिया हुआ है, यहाँ पर क्रम है, प्रमुख कारण है, संधि और परिणाम क्या हुआ उसके बारे में वर्णन यहाँ पर किया गया है। अगर बात करें दोस्तों एक दो तीन प्रथम, द्वितीय और तृतीय युद्ध की, तो ये पहला युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस के बीच में, ये ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध था। इसका प्रमुख कारण प्रमुख कारण जो था प्रथम कर्नाटक युद्ध का ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध।
और ये जो युद्ध समाप्त हुआ वो एक्सला सापेल की संधि यानी कि सत्रह सौ अड़तालीस में ये संधि हुई, एक्सला सापेल की संधि। और इस संधि के माध्यम से जो प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ वो समाप्त हुआ। इसके साथ साथ में दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है, वो ये है कि इन युद्धों के, इन संधियों के अलावा इन जो प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ, इन युद्धों में भी और एक युद्ध चल रहा था जिसके बारे में मैं आपको अभी बताता हूँ। तो प्रथम कर्नाटक युद्ध के दौरान दोस्तों एक जो युद्ध लड़ा गया था, प्रमुख युद्ध, वो था सेंट थॉम का युद्ध। तो ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि सेंट थॉम का युद्ध किस कर्नाटक युद्ध में लड़ा गया था। तो ये फर्स्ट यानी प्रथम कर्नाटक युद्ध में सेंट थॉम का युद्ध लड़ा गया था। और इस युद्ध में दोस्तों ये जो है मद्रास को जो है अंग्रेजों से छीन लिया था किसने, तो फ्रांसीसियों ने। दूसरा जो युद्ध हुआ दोस्तों सत्रह सौ इक्यावन से लेकर सत्रह सौ पचपन के बीच में हुआ और ये कर्नाटक के उत्तराधिकार के युद्ध के कारण हुआ। इसका जो प्रमुख कारण था कर्नाटक के उत्तराधिकार का युद्ध। और ये जो युद्ध हुआ समाप्त, ये पुडुचेरी की संधि पर समाप्त हुआ। सत्रह सौ पचपन में ये संधि हुई। और इसमें जो है क्या कहते हैं कि ब्रिटेन की जो स्थिति थी वो मजबूत हुई। लेकिन यहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि द्वितीय कर्नाटक युद्ध के दौरान कौन सा युद्ध लड़ा गया था, तो वो युद्ध लड़ा गया था अंबूर का युद्ध। कौन सा? अंबूर का युद्ध। तो दोस्तों ये छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रखना पड़ेगा ताकि आप एग्ज़ाम में अच्छी तैयारी के साथ बैठ सकें। तो अंबूर का युद्ध जो है वो कब लड़ा गया था, तो ये द्वितीय कर्नाटक युद्ध में अंबूर का युद्ध लड़ा गया था। तीसरा जो युद्ध था जिसको हम कहते हैं सप्तवर्षीय युद्ध, इसका जो प्रमुख कारण था, तृतीय कर्नाटक युद्ध का प्रमुख कारण था सप्तवर्षीय युद्ध या फिर औपनिवेशिक कारण। और ये जो युद्ध लड़ा गया था सत्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच में, और ये युद्ध समाप्त हुआ पेरिस की संधि पर। दोस्तों इसको याद करने का एक शॉर्ट तरीका है, ए पा पे, ए पा पे, एक्सला सापेल की संधि, पुडुचेरी की संधि और इसके बाद में आ जाता है पेरिस की संधि। तो कौन कौन सी संधि पर कौन कौन सा युद्ध समाप्त हुआ, तो ए पा पे यानी एक्सला सापेल, पांडिचेरी और पेरिस की संधि। दोस्तों अगर देखोगे आप तो संधियां जो है वो जब युद्ध का अंतिम टाइम था उसी टाइम पर ये संधियां होती है। सत्रह सौ अड़तालीस में प्रथम कर्नाटक युद्ध समाप्त होता है और सत्रह सौ अड़तालीस में ही जो है वो एक्सला सापेल की संधि होती है। वैसे ही उन्नीस सौ सत्रह सौ पचपन में द्वितीय कर्नाटक युद्ध समाप्त होता है और सत्रह सौ पचपन में ही संधि होती है। ठीक है दोस्तों, लेकिन तीसरा जो कर्नाटक युद्ध लड़ा गया उसमें एक और प्रमुख जो युद्ध था वो था वांडीवाश का युद्ध, जो सत्रह सौ साठ में लड़ा गया था। और इस युद्ध के दौरान फ्रांस का जो है वो पूरी तरीके से पतन हो जाता है और फ्रांस अंग्रेज जो है वो अपना अधिकार, अपना प्रभुत्व जो है वो भारत में जमा लेते हैं। दोस्तों इसके अलावा यहाँ से एक क्वेश्चन और जो इम्पोर्टेंट बनता है वो ये कि बॉन्डीवॉश के युद्ध के दौरान अंग्रेज़ों का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो ये कर रहे थे सर आयर कूट। कौन? आयर कूट। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि अंग्रेज़ों का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था बॉन्डीवॉश के युद्ध में, तो ये किया गया था आयर कूट के द्वारा। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्रेंच का नेतृत्व कौन कर रहा था, फ्रांसीसियों का, तो वो कर रहा था काउंट लाली। कौन? काउंट लाली। तो दोस्तों काउंट लाली, ये छोटी छोटी चीज़ें आपको दोस्तों एग्ज़ाम में बहुत काम आएगा। और दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो एग्ज़ाम में पूछे जाने की संभावना होती है वो मैं आपको साथ साथ में करवाता जा रहा हूँ, ताकि आपको रिवीजन के साथ साथ में और भी कुछ चीज़ें, कुछ फैक्ट्स जो है वो आपको मिल सके और आप अपने एग्ज़ाम में अच्छे तरीके से बैठ सकें। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। अंग्रेजी कंपनी का नाम Governor and Company of Merchant of London Trading in to the East Indies रखा गया। नाम बहुत बड़ा है दोस्तों, ये याद होता नहीं है नॉर्मली, फिर भी चलिए जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब का है। अगर दोस्तों देखा जाए इसमें तो यहाँ से जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रभुत्व जो है वो भारत में एक तरीके से स्थापित हो जाता है और यहाँ से ये शासक के रूप में काम करने लग जाते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं, मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था? तो मुर्शीद कुली खां, जो सत्रह सौ सत्रह से सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी तक था। मुर्शीद कुली खां ने अपनी राजधानी ढाका से कहाँ स्थापित करी? तो ये मुर्शिदाबाद में स्थापित करी थी। बंगाल के किस गवर्नर ने यूरोपीय की तुलना मधुमक्खियों से की? तो ये अलीवर्दी खां ने। दोस्तों अलीवर्दी खां ने बंगाल, जो बंगाल के गवर्नर थे, उन्होंने यूरोपीय कंपनियों की तुलना एक मधुमक्खी से की और इनका मानना था कि ये जो यूरोपीय कंपनियां हैं अगर इनको छेड़ा जाए तो ये काट काट के मार देंगी और अगर इनको छेड़ा ना जाए तो ये शहद देंगी। तो इस तरीके का कोटेशन जो है ये किसने दी थी? तो अलीवर्दी खां ने। दोस्तों एक ब्लैक होल की घटना घटती है, उसके बारे में भी देख लेते हैं। बीस जून सत्रह सौ छप्पन को प्रसिद्ध ब्लैक होल की घटना बंगाल के किस नवाब के शासनकाल में हुई? तो ये सिराजुद्दौला के शासनकाल में घटित हुई थी।
नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, किस बंगाल के किस गवर्नर ने यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की थी? तो ये किया था अलीवर्दी खान ने। नेक्स्ट देखते हैं, नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को अलीनगर की संधि किसके मध्य हुई थी? तो ये हुआ था क्लाइव और सिराजुद्दौला के मध्य। दोस्तों यहाँ पर बॉक्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़, बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी दी हुई है। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है, जिसने प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में जो हुआ था, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को पराजित कर पहली बार भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की नींव रखी थी। पलासी के युद्ध के समय बंगाल के नवाब का सेनापति कौन था जिसने युद्ध में विश्वासघात किया? तो ये मीर जाफर था। एक्चुअली में दोस्तों पलासी का जो युद्ध होता है वो एक छद्म युद्ध होता है। होता क्या है कि जो पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के जो अपने सेनापति होते हैं मीर जाफर और इसके जो और दो तीन बड़े बड़े अधिकारी होते हैं वो अंग्रेज़ों के साथ मिल जाते हैं। इसीलिए जो एक इतिहासकार हैं के एम पनिकर, इन्होंने कोटेशन भी कोट भी किया है कि नवाब बंगाल के बड़े बड़े व्यापारियों ने बंगाल के नवाब को अंग्रेज़ों के हाथों बेच दिया। तो इस तरीके का कोटेशन जो है ये के एम पनिकर द्वारा किया गया था। तो दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। दोस्तों कोटेशन जो है क्या था? तो पलासी एक सौदा था जिसमें मीर जाफर और बंगाल के धनी लोगों ने नवाब को अंग्रेज़ों के हाथों बेच दिया था। तो ये कोटेशन किसका था? के एम पनिकर का। दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप दो से ढाई घंटा देते हैं तो आपका modern history जो है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा और एक भी क्वेश्चन छूटने की संभावना जो है वो कम हो जाएगी, क्योंकि मैं इसके अलावा भी और भी बहुत सारे फैक्ट्स जो है आप लोगों को बताता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आगे। पलासी के युद्ध के समय मुगल बादशाह कौन थे? तो ये थे आलमगीर द्वितीय। पलासी युद्ध के पश्चात बंगाल का नवाब कौन बना? तो ये मीर जाफर बना। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की शुरुआत किस युद्ध से मानी जाती है? तो ये मानी जाती है पलासी के युद्ध से। पलासी का युद्ध कब हुआ? तो सत्ताईस जून सत्रह सौ सत्तावन को। दोस्तों पलासी के युद्ध से संबंधित दो तीन चीज़ों और चीज़ ध्यान रख लीजिएगा। पलासी के युद्ध के दौरान जो अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहा था वो लॉर्ड क्लाइव कर रहा था। कौन? Lord Clive. इसके अलावा एक चीज़ और ध्यान में रखनी है कि जो पलासी का युद्ध था वो पलासी का युद्ध नदिया जिले में भागीरथी नदी के तट पर हुआ था। कहाँ पर? नदिया जिला, भागीरथी नदी के तट पर। कब? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में। और अंग्रेजों का जो नेतृत्व है वो किसके हाथों में था? तो वो लॉर्ड क्लाइव के हाथ में। और सिराज के जो सेनापति थे वो कौन कौन थे? तो मीर जाफर, राय दुर्लभ और यार लतीफ़। ये जो थे किसके थे? तो जो बंगाल के नवाब थे उनके सेनापति थे ये, ठीक है। और इस युद्ध में जो है बंगाल के नवाब की हत्या कर दी जाती है और इस युद्ध में वो पराजित हो जाता है सिराजुद्दौला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। आगे अगर हम बात करें, वर्ष सत्रह सौ साठ में अंग्रेजों ने मीर जाफर को हटाकर किसे बंगाल का नवाब बनाया? तो ये मीर कासिम को। बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने मीर कासिम, अवध के नवाब सिराजुद्दौला तथा दिल्ली के मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के सम्मिलित सेनापति को पराजित किया था। दोस्तों जो सत्रह सौ चौंसठ का बक्सर का युद्ध था वो एक्चुअल में अंग्रेज़ों की वास्तविक जीत थी और इस जीत के बाद अंग्रेज जो है वो एक तरीके से इस्टेब्लिश हो जाते हैं भारत में और इनका जो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये किंग मेकर की भूमिका निभाने लग जाते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें बक्सर के युद्ध की, तो बक्सर का युद्ध जो है उस टाइम पर बक्सर के युद्ध के दौरान अंग्रेज़ों के जो सेनापति थे वो थे हेक्टर मुनरो और दूसरी तरफ जो था ये तीनों की अलायंस यानी गठबंधन सेना थी। किस किस की? मीर कासिम की, उसके बाद में अवध के नवाब सिराजुद्दौला की और दिल्ली के मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की। बक्सर के युद्ध के समय ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? तो हेक्टर मुनरो था। बक्सर युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो ये थे मीर जाफर। बक्सर युद्ध के पश्चात इलाहाबाद की प्रथम संधि मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, बंगाल के नवाब नजमुद्दौला तथा क्लाइव के मध्य तथा इलाहाबाद की द्वितीय संधि क्लाइव तथा अवध के नवाब शुजाउद्दौला के शुजाउद्दौला के मध्य संपन्न हुई थी। जो इलाहाबाद की प्रथम संधि हुई थी वो हुई थी बारह अगस्त बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को और इलाहाबाद की जो दूसरी संधि हुई थी वो हुई थी सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। तो ये आप ध्यान रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। किस संधि के माध्यम से अंग्रेजों ने अंग्रेजों को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हुई थी? तो इलाहाबाद की संधि के बाद अंग्रेजों को जो है बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हो गई थी। स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक किसे कहा गया? तो लॉर्ड क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा गया। इलाहाबाद की संधि के पश्चात बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये लॉर्ड क्लाइव के द्वारा किया गया।
दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर उत्तर मुगल कालीन राज्यों की स्थापना और उसके संस्थापकों की, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अक्सर ये मिलान में क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पर राज्य दिया हुआ है, यहाँ पर स्थापना काल और संस्थापक पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों चार पांच जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगा। बंगाल, जिसकी स्थापना सत्रह सौ सत्रह से सत्ताईस के बीच में की गई थी और इसका जो संस्थापक था वो था मुर्शिद कुली खां। हैदराबाद, इसकी स्थापना सत्रह सौ चौबीस में की गई और निज़ाम उल मुल्क, जिसको हम चिनकलीज खां के नाम से भी जानते हैं, उन्होंने हैदराबाद की स्थापना करी। इसके अलावा अगर हम बात करें भरतपुर, तो भरतपुर की स्थापना अठारहवीं शताब्दी में चूड़ामन बदन सिंह के द्वारा किया गया। कर्नाटक भी दोस्तों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसकी स्थापना अठारहवीं शताब्दी में की गई और स्थापना किसके द्वारा किया गया, तो सदाउतुल्ला खां द्वारा। अवध भी दोस्तों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बिहार सॉरी बंगाल, हैदराबाद, कर्नाटक और अवध और एक मैसूर। ये तो हमेशा याद रखना चाहिए कि इसके संस्थापक कौन है और इसकी स्थापना कब हुई। अवध की स्थापना सत्रह सौ बाईस से सत्रह सौ चौबीस में की गई और इसके संस्थापक जो थे शहादत खां, जिसको हम बुरहान उल मुल्क के नाम से भी जानते हैं। जयपुर की स्थापना दोस्तों सवाई राजा जय सिंह द्वारा किया गया और यह अठारहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना हुई। रुहेल पठान, इसकी स्थापना दोस्तों मोहम्मद खां बंगश द्वारा किया गया, अठारहवीं शताब्दी में भी इसकी स्थापना हुई। मैसूर की स्थापना हैदर अली द्वारा किया गया और ये अठारहवीं शताब्दी में स्थापित हुआ था दोस्तों। आगे अगर हम बात करें वर्ष अठारह सौ चौवालीस से अठारह अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ चौवालीस तक गवर्नर जनरल रहे लॉर्ड एल्बर एलनबरो का कार्यकाल कुशल अकर्मण्यता की नीति का काल माना जाता है। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करें क्षेत्रीय राज्यों की, जिसमें हम पंजाब एवं मैसूर के बारे में पढ़ेंगे। सिख साम्राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? तो सिख साम्राज्य का संस्थापक महाराजा रणजीत सिंह को माना जाता है। महाराजा रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? तो ये थे सुकेर चकिया मिसल। महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी कहाँ स्थापित थी, कहाँ स्थित थी? तो लाहौर में। महाराजा रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किससे प्राप्त किया था? तो ये शाह सूजा से। एक चीज़ दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना भूल गया कि महाराजा रणजीत सिंह ने जो अपनी राजधानी बनाई थी वो तो लाहौर थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इन्होंने अपनी दो राजधानी बनाई थी, एक राजनीतिक राजधानी और दूसरा धार्मिक राजधानी। दोस्तों राजनीतिक राजधानी जो है वो तो लाहौर थी, लेकिन राज धार्मिक राजधानी की बात करी जाए तो वो थी अमृतसर। तो यहाँ पर कंफ्यूज मत होना दोस्तों, यहाँ पर दो राजधानी जो है इनके द्वारा बनाया गया था, राजनीतिक राजधानी लाहौर और धार्मिक राजधानी अमृतसर।
आगे देखते हैं दोस्तों, पच्चीस अप्रैल अठारह सौ नौ को अमृतसर की संधि किसके मध्य संपन्न हुई? तो महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के मध्य। बॉक्स में दिया हुआ है महाराजा रणजीत सिंह एक धर्मनिरपेक्ष शासक थे, इसलिए उन्होंने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक अलग निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूस इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। वर्ष अठारह सौ पैंतालीस में प्रारंभ हुआ प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे लॉर्ड हार्डिंग प्रथम। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध किस संधि द्वारा समाप्त हुई? तो ये लाहौर की संधि द्वारा समाप्त हुई थी जो अठारह सौ छह में हुई थी। आगे देखिए अगर दोस्तों तो महाराजा रणजीत सिंह का उत्तराधिकारी कौन था? तो ये खड़ग सिंह। कुछ महत्वपूर्ण संधियां दी हुई है दोस्तों जो रणजीत के शासनकाल में हुई थी। तो पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ में हुई, बड़गांव की संधि सत्रह सौ उन्यासी में हुई, सालवाई की संधि जो बहुत इंपॉर्टेंट है सत्रह सौ बयासी में संपन्न हुई, देवगांव की संधि अठारह सौ तीन में और सुरजी अर्जुनगांव की संधि अठारह सौ तीन में संपन्न हुई थी। पूना की संधि जो है दोस्तों वो अठारह सौ सत्रह में संपन्न हुई और लाहौर की संधि अठारह सौ छह में संपन्न हुई। वहीं अगर दोस्तों बात करें अमृतसर की संधि जो अंग्रेजों और रणजीत सिंह के बीच में हुई वो अठारह सौ नौ में हुई थी और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण संधि थी। दोस्तों अगर हम बात करें द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के दौरान द्वितीय सिख आंग्ल सिख युद्ध किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ? तो ये लॉर्ड डलहौजी के काल में। तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को हुए चिलियांवाला युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो लॉर्ड गफ के द्वारा। सिख साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो ये थे दलीप सिंह। वर्ष अठारह सौ उनचास में ब्रिटिश साम्राज्य में सिख साम्राज्य के विलय के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे लॉर्ड डलहौजी। स्वतंत्र स्वतंत्र राज्य के रूप में मैसूर की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया था हैदर अली के द्वारा। दोस्तों अगर हम बात करें आंग्ल मैसूर युद्ध की तो चार आंग्ल मैसूर युद्ध हुए और इन चार आंग्ल मैसूर युद्धों में जो है परिणाम क्या रहा इसके बारे में देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर युद्ध वर्ष दिया हुआ है, यहाँ पर मैसूर का शासक दिया हुआ है कि कौन सा शासक था, यहाँ पर बंगाल का गवर्नर दिया हुआ है और यहाँ पर संधि की किस संधि के माध्यम से युद्ध समाप्त हुए और यहाँ पर कुछ विशेष दिए हुए हैं जो इस युद्ध के बारे में है। अगर दोस्तों हम बात करें प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की जो सत्रह सौ सत्रह से सत्रह सौ उनहत्तर के सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बीच में लड़ा गया था और इस टाइम पर मैसूर का जो शासक था वो था हैदर अली और बंगाल का जो गवर्नर जनरल था वो था लॉर्ड बेरेस बेरेल्स्टस। और ये जो युद्ध हुआ प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध ये मद्रास की संधि के द्वारा समाप्त हुआ। हैदर अली दक्षिण भारत का प्रथम शासक था जो अंग्रेजों से पराजित नहीं हुआ था। अगर हम बात करें दोस्तों द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की, तो यहाँ पर ये जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी के बीच में हुआ और ये हैदर अली मैसूर के शासक थे और वॉरेन हेस्टिंग ये बंगाल के गवर्नर थे। और ये जो युद्ध हुआ ये मंगलोर की संधि के तहत समाप्त हुआ। इसमें जो है दोस्तों हैदर अली की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद में टीपू सुल्तान जो है वो शासक बनता है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है उस टाइम पर एक युद्ध होता है इसी युद्ध के दौरान, जिसको हम बोलते हैं पोर्टो नोवा का युद्ध। क्या कहते हैं? पोर्टो नोवा का युद्ध। पोर्टो पोर्टा नोवा पोर्टा नोवा पोर्टा नोवा का युद्ध जो सत्रह सौ बयासी में हुआ था। और पोर्टा नोवा के युद्ध में दोस्तों आयरकुट जो था वो अंग्रेज़ों का सेनापति था और इस युद्ध में जो हैदर अली थे वो घायल हो जाते हैं और सत्रह सौ बयासी में ही हैदर अली की मृत्यु सॉरी हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। और हैदर अली की मृत्यु होने के बाद सत्रह सौ बयासी में टीपू सुल्तान जो हैदर अली का पुत्र था वो शासक बनता है। नेक्स्ट जो है तीसरा युद्ध वो है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे के बीच में हुआ। इसमें टीपू सुल्तान जो है वो मैसूर का शासक था और लॉर्ड कॉर्नवालिस वो अंग्रेज़ों का गवर्नर था। दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है टीपू सुल्तान और लॉर्ड कॉर्नवालिस के बीच में एक श्री श्री रंगपट्टम की संधि होती है सत्रह सौ बानवे में और टीपू सुल्तान की स्थिति जो है इसमें कमज़ोर हो जाती है। और इस संधि में जो है टीपू सुल्तान के बहुत सारे राज्य जो हैं वो छीन लिए जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की, तो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में लड़ा गया और ये इसमें जो है टीपू सुल्तान की हार हो जाती है और टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। और इस टाइम पर जो गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड लॉर्ड वेलेजली और यहाँ पर जो संधि हुई थी वो हुई थी सहायक मैसूर सहायक संधि। और मैसूर सहायक संधि के तहत जो है मैसूर राज्य को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था। यहाँ पर विशेष में दोस्तों अगर देखा जाए तो टीपू सुल्तान की मृत्यु के बाद मैसूर में पुनः वाडियार वंश की स्थापना की गई और अंग्रेज़ों ने वाडियार वंश के शासक से सहायक संधि कर ली। सिख साम्राज्य के महाराजा रणजीत सिंह की तुलना फ्रांसीसी यात्री विक्टर जॉकमा ने नेपोलियन से की थी। नेक्स्ट अगर देखें दोस्तों तो ब्रिटिश राजनीतिक एवं प्रशासनिक नीतियाँ।
तो अंग्रेजों का भारत पर वास्तविक राजनीतिक नियंत्रण कब प्रारंभ हुआ? तो ये इलाहाबाद की संधि से प्रारंभ हुआ, जो सत्रह सौ पैंसठ में प्रथम संधि हुई थी, बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। बंगाल में द्वैध शासन किसके द्वारा लागू किया गया? तो ये लॉर्ड क्लाइव द्वारा किया गया। और जो द्वैध शासन है वो हटाया किसके द्वारा गया? तो ये हटाया गया था लॉर्ड वेलेजली द्वारा, वॉरेन हेस्टिंग द्वारा, सॉरी वॉरेन हेस्टिंग द्वारा। वर्ष सत्रह सौ बहत्तर में किस गवर्नर गवर्नर ने द्वैध शासन को समाप्त कर दिया? तो ये किया था वॉरेन हेस्टिंग ने। भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो वॉरेन हेस्टिंग को। वॉरेन हेस्टिंग के कार्यकाल में रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत वर्ष सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। इसके प्रमुख न्यायाधीश सर एलिजा इम्पे थे। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, भारत में पुलिस सेवा एवं सिविल सेवा का जन्म का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को। वर्ष अठारह सौ तिरसठ में प्रथम भारतीय I S I C S अधिकारी बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ? तो सत्येंद्रनाथ टैगोर को। ब्रिटिश भारत में लोक सेवा संबंधी आयोग, यहाँ पर दोस्तों आयोग दिया हुआ है, यहाँ पर ये वर्ष है और यहाँ पर गवर्नर जनरल यानी कि किस गवर्नर जनरल के काल में ये आयोग स्थापित हुआ था। तो ये है एंचिसन आयोग, ये स्थापित हुआ था अठारह सौ छियासी में और ये लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में हुआ था। इंसलिंगटन आयोग उन्नीस सौ बारह में इसकी स्थापना हुई थी और ये लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में। ली आयोग जो किससे संबंधित था? लोक सेवा संबंधी आयोग से संबंधित था और उन्नीस सौ तेईस में इसकी स्थापना हुई थी और लॉर्ड रीडिंग जो थे उस टाइम के गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट अगर देखा जाए दोस्तों तो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अंतर्गत संघीय लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किस आयोग के सुझाव पर किया गया था? तो ये ली आयोग के सुझाव पर ही किया गया था। <clears throat> भूमि सुधार के उद्देश्य से भारत में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? तो ये कॉर्नवालिस द्वारा सत्रह सौ बानवे में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट अगर देखा जाए दोस्तों, भारत में साम्राज्य विस्तार के उद्देश्य से सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत किसने की? तो ये लॉर्ड वेलेजली द्वारा शुरू किया गया। सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम राज्य कौन सा था? तो ये था हैदराबाद सत्रह सौ अंठानवे में। व्यापकता का सिद्धांत या हड़प राज, राज्य हड़प नीति डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को किसके द्वारा लागू किया गया था? तो ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। दोस्तों यहाँ पर नीचे दिया हुआ है अठारह सौ उनचास ईस्वी में ब्रिटिश शासन में पंजाब का विलय हुआ।
उस समय डलहौजी भारत का गवर्नर जनरल था। नेक्स्ट दोस्तों, राज्य हड़प में राज्य हड़प नीति में कहा गया कि ऐसे राज्य जिसका निर्माण अंग्रेजों के सहयोग से हुआ उन्हें राज्य के उत्तराधिकार के लिए गोद लेने का अधिकार प्राप्त नहीं होगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस रिपोर्ट के आधार पर डलहौजी ने अवध का अधिग्रहण किया? तो ये था आउट्रम रिपोर्ट। दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है व्याप्त व्यापगत सिद्धांत के अंतर्गत अधिग्रहित किए गए राज्य और किस वर्ष में किया गया वो, तो यहाँ पर राज्य है और यहाँ पर वर्ष है। दोस्तों सतारा को जो है व्यापगत सिद्धांत के अंतर्गत अट्ठारह सौ अड़तालीस में मिलाया गया, जैतपुर को अठारह सौ उनचास में, संभलपुर को अठारह सौ उनचास में, बघाट को अठारह सौ पचास में और उदयपुर को अठारह सौ बावन में मिलाया गया। झांसी को अठारह सौ तिरपन में, नागपुर को अठारह सौ चौवन में मिलाया गया। दोस्तों अवध का जरूर ध्यान रखिएगा, अवध को जो है अठारह सौ छप्पन में मिला लिया गया ब्रिटिश शासन में। चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति किससे संबंधित है? तो ये जॉन लॉरेंस से। नेक्स्ट है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया? तो ये लॉर्ड कैनिंग। और इसके बाद में सीधा क्राउन के हाथ में शासन जो है वो अठारह सौ अट्ठावन में चला जाता है। वर्ष अठारह सौ इकसठ में भारतीय दंड संहिता I P C की धारा किसके कार्यकाल में निर्मित की गई थी? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। राज उपाधि अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर पारित करके महारानी विक्टोरिया को कैसर ए हिंद की उपाधि प्रदान की गई। लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में किस अकाल आयोग का गठन किया गया? ये स्ट्रेचरी आयोग का गठन किया गया था। अठारह सौ अस्सी ईस्वी में भारत का प्रथम अकाल आयोग था। भारत में स्थायी स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो ये लॉर्ड रिपन को। दोस्तों अगर हम नेक्स्ट देखें तो ब्रिटिश काल में विभिन्न क्षेत्रों पर अधिकार किस प्रकार से किया गया उसके बारे में है। तो नेपाल पर अधिकार जो है अठारह सौ सोलह में किया गया और लॉर्ड हेस्टिंग द्वारा इस पर अधिकार किया गया। सिंध पर जो है अधिकार अठारह सौ तैंतालीस में लॉर्ड एलनबरो द्वारा किया गया। भूटान पर अधिकार अठारह सौ पैंसठ में लॉर्ड लॉरेंस द्वारा और बर्मा पर यानी म्यांमार पर अठारह सौ पिचासी में लॉर्ड डफरिन द्वारा अधिकार जमाया गया। नेक्स्ट अगर दोस्तों हम देखें ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव, चलिए दोस्तों, अभी तक दोस्तों अगर आपने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि उन दोस्तों के पास ये वीडियो पहुंच सके जिनके पास अभी तक N C E R T Saar Sangrah की बुक नहीं आई है। क्योंकि दोस्तों ये एग्ज़ाम की दृष्टि से और आपके रिवीजन की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक्स हैं। तो ये बुक, इस बुक के माध्यम से, और ये जो है इसकी एक खासियत है कि ये N C E R T based है, तो यहाँ से क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में, तो आप इससे अच्छा रिवीजन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। <clears throat> धन निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? दादा भाई नौरोजी द्वारा। वर्ष अठारह सौ बानवे में लिब, लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये थे Dada Bhai Naoroji. Poverty and poverty and the un British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी? तो दादा भाई नौरोजी ने। यह विचार किसने दिया कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? कार्ल मार्क्स ने। औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था की श्रेष्ठतम पुस्तक इंडिया टुडे के लेखक कौन है? तो ये राजनीतिक पा, रा, रजनी पामदत्त हैं। वर्ष उन्नीस सौ सात में टिस्को की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो जे एन टाटा द्वारा। कुटीर उद्योगों के विकास हेतु ऑल इंडिया स्पिनर्स एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये महात्मा गांधी के द्वारा किया गया। वर्ष अठारह सौ चौवन में Bombay spinning and weaving company की सूती वस्त्र की फैक्ट्री किसके द्वारा स्थापित की गई? तो काबजे कावसजी डावर द्वारा। वर्ष अठारह सौ पचपन में भारत का प्रथम जूट मिल कहाँ स्थापित किया गया? तो ये किया गया था सेरामपुर, पश्चिम बंगाल में। भारत का प्रथम चाय बागान कब स्थापित किया गया? तो अठारह सौ तैंतीस में, जब अठारह सौ तैंतीस भारत सरकार अधिनियम सॉरी अठारह सौ पैंतीस अठारह सौ तैंतीस भारत सरकार अधिनियम जब आता है तब। प्रसिद्ध इतिहासकार के एम पणिकर ने सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बयासी के काल को डाकू राज या लूट का काल कहा है। दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ प्रमुख कृषि पद्धतियाँ हैं, इसके बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए। यहाँ पर ये प्रथा है और इसकी विशेषताएं हैं। तिनकठिया प्रथा क्या थी? तो यह प्रथा, इस प्रथा के अंतर्गत चंपारण यानी बिहार के किसानों को अपने अंग्रेज बागान मालिकों के अनुबंध पर अपनी भूमि के तीन बटा बीस यानी कि जो बीस कट्ठे की भूमि होती थी उस पे तीन कट्ठे पर नील की खेती करना अनिवार्य होता था। इसी को हम तीन कठिया प्रथा कहते थे। ददनी प्रथा क्या थी दोस्तों? तो इस प्रथा के अंतर्गत ब्रिटिश व्यापारी भारतीय उत्पादकों, कारीगरों, शिल्पियों आदि से निर्मित माल प्राप्त करने के लिए अग्रिम अथवा पे, पेशागी पेशगी के रूप में धन देते थे। यानी कि उपज से पहले ही ब्रिटिश जो है वो किसानों को, शिल्पकारों को जो है उनको उनका जो है धन दे देते थे, पैसा दे देते थे कि अब जो आप धन बेचोगे, जो भी आप सामान बेचोगे वो हमारे पास बेचोगे। तो इस प्रथा को ददनी प्रथा के नाम से जाना जाता था। दोस्तों गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग ने इजारेदारी प्रथा, फार्मिंग सिस्टम का प्रारंभ भू राजस्व की वसूली के लिए किया था। दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए ब्रिटिश कालीन भू राजस्व व्यवस्था के बारे में तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा। स्थायी बंदोबस्त, जिसको हम जमींदारी बंदोबस्त के नाम से भी जानते हैं, इसको सूर्यास्त विधि के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों स्थायी बंदोबस्त एक्चुअल में क्या था कि इसमें जो है आपके फिक्स डेट निर्धारित कर दी गई थी और फिक्स जो है वो मजदूरी या फिर लगान फिक्स कर दिया गया था। और जो भी जमींदार यहाँ पर जो लगान वसूला जाता था वो जम जमींदारों से वसूला जाता था और जो भी जमींदार अपना जो लगान है वो सही टाइम पर नहीं बस चुका पाता था तो उसके जो ज़मीनें हैं वो नीलाम कर दी जाती थी। तो ये जो व्यवस्था है ये लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा सत्रह सौ तिरानवे में स्थापित किया गया और ये बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, बनारस और उत्तरी उत्तरी कर्नाटक में इसको लागू किया गया। ये समस्त भारत के उन्नीस प्रतिशत भाग पर इसको लागू किया गया था और भूमि अधिग्रहण सदैव के लिए जमींदार को दे दिया गया था। और इसमें जो है ब्रिटिश सीधा जमींदारों से संपर्क स्थापित करते थे, किसानों से इसमें कोई लेना देना किसानों का नहीं था। ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेदारी किसकी थी? जमींदार की। दोस्तों उसके बाद में स्टार्ट किया गया रैयतबाड़ी व्यवस्था जो अठारह सौ बीस में शुरू किया गया और ये स्टार्ट किया गया थॉमस मुनरो द्वारा। रैयतबाड़ी व्यवस्था की शुरुआत थॉमस मुनरो द्वारा अठारह सौ बीस में किया गया और ये जो व्यवस्था है ये बम्बई, मद्रास और असम में शुरू किया गया था और ये पूरे भारत के समस्त ब्रिटिश भारत के इक्यावन प्रतिशत भागों पर इसको लागू किया गया। इसमें जो है भूमि का मालिक किसानों को बनाया गया और ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेदारी किसानों की थी।
कर की दर जो है इसमें तैंतीस प्रतिशत से पचपन प्रतिशत तक रखी गई थी। वहीं दोस्तों इसके बाद में जो है तीसरी व्यवस्था शुरू की गई, महलवाड़ी व्यवस्था। इसको जो है शुरू किया होल्ट मैकेंजी ने और ये शुरू किया गया था अठारह सौ बाईस ईस्वी में। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत और पंजाब में इस व्यवस्था को लागू किया गया और समस्त ब्रिटिश भारत का तीस प्रतिशत क्षेत्रों में ये लागू था। भूमि पर गांव का अधिकार था। ब्रिटिश सरकार को राजस्व देने की जिम्मेदारी समस्त गांव के मुखियाओं की थी और कर की जो दर थी वो साठ परसेंट था। दोस्तों ये जो व्यवस्था लागू की गई इसका प्रभाव क्या हुआ, तो इससे जो है पारंपरिक कृषि अर्थव्यवस्था का विघटन हुआ, कृषकों की दरिद्रता में वृद्धि हुई, कृषि कृषि में ठहराव अथवा अवनति आई, पुराने जमींदारों का उन्मूलन हुआ तथा नए जमींदारों का उदय हुआ। इसके अलावा कृषि का वाणिज्यीकरण हुआ, यानी कि जो है ऐसी फसलें उगाई जाने जाने उगाई जाने लगी जो सीधा बाजारों में बेचा जाए। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें वह कौन सी भू राजस्व व्यवस्था थी जो सर्वाधिक ब्रिटिश क्षेत्रों पर लागू थी, तो वो था रैयतवाड़ी, जो इक्यावन प्रतिशत भागों पर लागू था। नेक्स्ट है, स्थायी बंदोबस्त का सिद्धांत किसके सम किससे संबंधित है, तो ये भू राजस्व के निर्धारण से। भारत में रेलवे के जनक, दोस्तों लॉर्ड डलहौजी के को भारत में रेलवे का जनक माना जाता है। लॉर्ड डलहौजी के प्रयत्नों के कारण ही महाराष्ट्र में अठारह सौ तिरपन में बम्बई से थाने तक प्रथम रेल यात रेल जो है वो चलाई गई थी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करेंगे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे। चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की। और ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो इसको ध्यान से देखिएगा। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सर्वप्रथम शुरुआत कहाँ हुआ था, तो इसकी शुरुआत जो है मेरठ से हुई दस मई अठारह सौ सत्तावन को। चौंतीसवें रेजिमेंट के सिपाही मंगल पांडे ने किस स्थान पर विद्रोह किया था, तो ये बैरकपुर जो पश्चिम बंगाल में है वहाँ पर इसकी शुरुआत हुई थी। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम के प्रतीक क्या थे, तो कमल और रोटी को प्रतीक बनाया गया था।
वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालीन कारण क्या था? तो एनफील्ड राइफल में चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग। अंग्रेजों के शोषणकारी आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक एवं प्रशासनिक नीतियों के प्रभावों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जन्म दिया था। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये थे पामस्टन। अठारह सौ सत्तावन की ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना कौन सी थी? तो सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। नेक्स्ट है, ब्रिटिश अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लेने वाले सर्वाधिक सेना किस क्षेत्र से थे या किस राज्य से थे? तो वो थे अवध से। नेक्स्ट देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय किसने बनाया था? तो ये लॉर्ड कैनिंग ने। केंद्रीय संगठन की कमी तथा सुनियोजित रणनीति के अभाव में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल रहा। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेतृत्व किस महिला ने किया? तो ये महिला जो थी उनका नाम था बेगम हजरत महल। अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष के प्रमुख भूमिका निभाने वाली रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो वाराणसी में। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में किसने पराजित किया? तो ये कैप्टन ह्यू रोज ने। और रानी लक्ष्मीबाई की जो समाधि है वो कहाँ है? तो वो है ग्वालियर में। ये भी आप ध्यान रखिएगा, कहाँ पर है? ग्वालियर में। असम में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का नेता कौन था? तो दीवान मनीराम दत्त। फैजाबाद से विद्रोह कर रहे किस क्रांतिकारी को पकड़ने के लिए अंग्रेजों ने पचास हजार रुपये का इनाम रखा था? तो मौलवी अहमदुल्लाह को। नेक्स्ट है, कानपुर से विद्रोह का नेतृत्व कर रहे नाना साहेब ने किसे अपने सेनापति नियुक्त किया? तो ये तांत्या टोपे को। और तांत्या टोपे को जो है रामचंद्र पांडुरंग के नाम से भी जाना जाता है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने किसे अपना सेनापति नियुक्त किया था? तो ये थे वक्त खां।
दोस्तों अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के प्रमुख केंद्र और इसके प्रमुख विद्रोही नेता के नाम लिखे हुए हैं। दोस्तों अगर हम बात करें, यहाँ पर केंद्र दिया हुआ है, यहाँ पर विद्रोही नेता, विद्रोह की तिथि और दमनकर्ता का नाम दिया हुआ है। दोस्तों दिल्ली में जो है बहादुर शाह द्वितीय यानी कि बहादुर शाह जफर जो थे वो विद्रोही नेता थे और बख्त खां इनके सैनिक थे। सैन्य नेतृत्व बख्त खां ने संभाला था। इसकी जो शुरुआत हुई थी अठारह सौ ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को हुई थी और इसके जो दमनकर्ता थे वो निकलसन और हडसन थे। यानी कि जो दिल्ली में जो विद्रोह हुआ उसको दबाने का काम किसने किया, तो वो किया था हडर निकलसन और हडसन ने। लखनऊ में विद्रोह जो है उसका नेतृत्व किसने किया, तो वो बेगम हजरत महल और बिरजिस कादिर ने। और कब शुरू हुआ ये, तो चार जून अठारह सौ सत्तावन को। और इसको दबाया किसने, तो कॉलिन कैंपबेल ने। झांसी और ग्वालियर, यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई और तांत्या टोपे जो हैं इनके प्रमुख नेता थे और चार जून अठारह सौ सत्तावन को ही ये विद्रोह शुरू हुआ था। जनरल ह्यू रोज जो थे उसको इस युद्ध को दबाने में वो सफल हुए। कानपुर में जो विद्रोह हुआ वो नाना साहब और तांत्या टोपे के नेतृत्व में शुरू हुआ और पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को ये शुरू हुआ था। और कॉलिन कैंपबेल जो है इस विद्रोह को दबाने में, कानपुर में विद्रोह को दबाने में सफल हुए थे। इलाहाबाद में लियाकत अली खां ने नेतृत्व संभाला और जून अठारह सौ सत्तावन में ये विद्रोह हुआ और कर्नल नील ने इस विद्रोह को दबाया। फैज़ाबाद में मौलवी अहमदुल्ला जो है अहमदुल्ला, इन्होंने फैज़ाबाद में विद्रोह का नेतृत्व किया और जून अठारह सौ सत्तावन में ये युद्ध जो है वो शुरू हुआ था और कर्नल नील जो है उन्होंने इस विद्रोह को दबाया था। जगदीशपुर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार जो बी पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ख़ास तौर से। तो कुंवर सिंह और अमर सिंह जो है उन्होंने विद्रोह का नेतृत्व किया था बिहार जगदीशपुर से। और ये जो युद्ध शुरू हुआ था ये बारह जून अठारह सौ सत्तावन से शुरू हुआ था। विलियम टेलर और विसेंट विंसेंट आयर ने जो है इस विद्रोह को दबाया था जगदीशपुर में। बरेली से खान बहादुर खां और इसको जो दबाने का काम किया था विंसेंट आयर ने। फतेहपुर से अजीमुल्ला के नेतृत्व में यही विद्रोह फतेहपुर में शुरू हुआ और अठारह सौ सत्तावन में शुरू हुआ था और जनरल रेनॉड ने जो है इस विद्रोह को दबाया था। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल शासक बहादुर शाह जफर थे। इन्हें इस विद्रोह का अखिल भारतीय सेना बनाया गया था। नेक्स्ट, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन पारित किया गया। इसके माध्यम से भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से निकलकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया। महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लाने की घोषणा कब की? तो एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारतीय सेना का पुनर्गठन किस आयोग ने किया था? तो ये पील आयोग ने। वर्ष अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम के द्वारा किसे भारत का प्रथम वायसराय बनाया गया? तो ये लॉर्ड कैनिंग को। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कौन सा शायर अंग्रेजों के का आलोचक था? तो ये मिर्जा गालिब। भारत में शिक्ष भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग तथा जमींदारों ने अठारह सौ सत्तावन में तटस्थता बनाए रखी थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों पर भारतीय भाषा में लिखने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो ये थे सर सैयद अहमद खां। नेक्स्ट देखें दोस्तों, वर्ष अठारह सौ सत्तावन में के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व जगदीशपुर के जमींदार वीर सिंह कुंवर वीर कुंवर सिंह द्वारा किया गया था। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? तो ग्वालियर के सिंधिया ने। दोस्तों यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन पर आधारित पुस्तकें लिखी हुई है और इस साइड में लेखक का नाम लिखा हुआ है। तो देखते हैं कि कौन कौन सी पुस्तकें उस टाइम पर लिखी गई थी। तो the great rebellion ये अशोक मेहता द्वारा लिखा गया। फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस ये विनय विनय विनायक दामोदर सावरकर बी डी सावरकर द्वारा लिखा गया। अठारह सौ सत्तावन ये एस एन सेन द्वारा लिखा गया। सी Sepoy Mutiny and the revolt of अठारह सौ सत्तावन ये आर सी मजुमदार द्वारा लिखा गया। History of Indian mutiny mutiny T R Holmes द्वारा लिखा गया। रिबेलियंस अठारह सौ सत्तावन पी सी जोशी द्वारा और causes of the Indian revolt Sir Syed Ahmad Khan द्वारा लिखा गया था। रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु पर ह्यूरोज ने कहा था, भारतीय विद्रोहियों में वह अकेली पुरुष थे। दोस्तों अगर हम आगे देखें तो अठारह सौ सत्तावन किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कही थी? तो बी डी सावरकर ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा किसने दी? तो सर सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने। तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम, न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह किसका कथन है? आर सी मजुमदार का। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? तो ये थे एस एन सेन। अठारह सौ सत्तावन पर आधारित प्रमुख मत। यहाँ पर दोस्तों इतिहासकार और यहाँ पर मत दिए हुए हैं। अगर दोस्तों बात करें इतिहासकारों की तो डॉक्टर एस एन सेन जो कुछ धर्म के लिए लड़ाई के रूप में प्रारंभ हुआ वह स्वतंत्रता संग्राम में के रूप में समाप्त हुआ। दोस्तों इनका मान मानना जो था एस एन सेन का, इनका मानना था कि जो कुछ धर्म के लिए लड़ाई के रूप में शुरू हुआ वह स्वतंत्रता संग्राम के रूप में समाप्त हुआ था। अशोक मेहता, इनका क्या मानना था कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का स्वरूप राष्ट्रीय था। बी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह एक सुनियोजित राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी। आर सी मजुमदार ने तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय संग्राम ना तो प्रथम, ना ही राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। सर जॉन लॉरेंस ने क्या कहा इस विद्रोह के बारे में? तो इन्होंने कहा यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। इसके अलावा बेंजामिन डिजियार डिजराइली, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था। पी रॉबर्टसन अठारह सौ इन्होंने इनका क्या मत था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह केवल एक सैनिक विद्रोह था जिसका तत्कालीन कारण चर्बी युक्त कारतूस थे। टी आर होम्स ने क्या कहा इस युद्ध के बारे में? तो यह सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष था। डब्ल्यू टेलर और जेम्स ऑट्रम ने कहा कि यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था। रीज द्वारा इसे कहा गया यह ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्म युद्ध था। चलिए देखते हैं हम अपना नेक्स्ट टॉपिक, प्रमुख किसान एवं जनजातीय आंदोलन। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को शेयर कर रहे होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक इसको पहुँचा रहे होंगे। चलिए देखते हैं, उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान होने वाले बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था? तो वो पटना था।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात बंगाल में कौन सा विद्रोह हुआ था? तो वो हुआ था नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ अठारह सौ साठ में। आदिवा किस आदिवासी नेता को जगत पिता या धरती अब्बा के नाम से जाना जाता है? तो वो है बिरसा मुंडा। बॉक्स में दिया हुआ है संथाल विद्रोह का नेतृत्व जो अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था सिंधु एवं कानू ने किया था। इस विद्रोह को हूल विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। तो जो संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ पचपन छप्पन में, उसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? सिद्धू और कानू के द्वारा, और इस विद्रोह को हूल विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। वंदे मातरम गीत का के रचयिता कौन है? तो ये हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। सन्यासी विद्रोह का उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी के किस उपन्यास में किया गया है? तो ये किया गया है आनंद मठ में। हो विद्रोह कब हुआ था? तो ये हुआ था अठारह सौ बीस इक्कीस के मध्य में। संभलपुर में हुए अनेक ब्रिटिश विरोध विद्रोहों का नेता कौन था? तो ये थे सुरेंद्र साई। महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था की स्थापना वासुदेव बलवंत फड़के के ने स्थापित किया था। तो महाराष्ट्र में जो रामोसी कृषक जत्था था उसकी स्थापना किसने करी थी? वासुदेव बलवंत फड़के। कूका आंदोलन किसने संगठित किया था? गुरु राम सिंह ने। उलगुन उलगुलान विद्रोह किससे संबंधित है? तो ये बिरसा मुंडा जी से संबंधित है। नेक्स्ट अगर देखें दोस्तों, बिरसा मुंडा किस राज्य से संबंधित थे? तो ये थे झारखंड राज्य से। झारखंड में जो है वहाँ पर बिरसा मुंडा आंदोलन चला था। नील कृषकों की दुर्दशा पर रचित नाटक नील दर्पण के लेखक दीनबंधु मित्र थे। पागलपंथी विद्रोह का मुख्यतः किस क्षेत्र में हुआ था? पागलपंथी विद्रोह जो है वो शेरपुरा शेरपुर से गारो पहाड़ियों तक के बीच में ये जो पागलपंथी विद्रोह है वो हुआ था। फराइजी विद्रोह का नेता कौन था? तो ये दादू मियाँ थे। छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? तो ये हुआ था अठारह सौ बीस ईस्वी में। मुंगेर के बढ़िया ताल विद्रोह का उद्देश्य क्या था? तो इसका था बकासत भूमि की वापसी की मांग। कोल विद्रोह का नेतृत्व जो अठारह सौ इकतीस बत्तीस में हुआ था किसने किया था? तो ये बुद्धो भगत ने। मानव बलि प्रथा मोरिया का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह खोंड जनजाति ने किया था और ये खोंड जो विद्रोह है ये उड़ीसा राज्य से संबंधित है। किससे? उड़ीसा राज्य से। मुंडा विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो ये मुंडा विद्रोह जो है अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था।
अठारह सौ पचपन ईस्वी में संथालों ने अंग्रेज किस अंग्रेज कमांडर को पराजित किया था? तो मेजर मेजर बारो को। सन्यासी विद्रोह का दमन करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये वॉरेन हेस्टिंग्स को सन्यासी विद्रोह का दमन करने का श्रेय दिया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है दोस्तों प्रमुख जनजातीय विद्रोह, जिसमें यहाँ पर विद्रोह का नाम दिया हुआ है, यहाँ पर नेतृत्वकर्ता और यहाँ पर वर्ष और इसमें प्रभावित क्षेत्रों का उल्लेख किया गया है। तो चुआर विद्रोह जो हुआ था उसके नेतृत्वकर्ता राजा जगन्नाथ थे और ये सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में ये विद्रोह हुआ था। इसका जो क्षेत्र था ये किस क्षेत्र में हुआ था? तो नान भूमि व वीरभूमि जो पश्चिम बंगाल में है उस क्षेत्र में चुआर आंदोलन हुआ था। इसके अलावा हो विद्रोह जो है ये राजा परा पराहत के नेतृत्व में हुआ था और ये अठारह सौ बीस, अठारह सौ बाईस और अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में देखने को मिला। और इससे प्रभावित क्षेत्र जो है वो है सिंहभूमि और छोटा नागपुर का क्षेत्र जो है वो। इसके अलावा भील भील विद्रोह जो है ये भी हुआ और भील विद्रोह अठारह सौ अठारह से अठारह सौ अड़तालीस के बीच में हुआ और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे सेवाराम और त्रयंबक थे। और ये जो क्षेत्र है खान देश का जो क्षेत्र है वहाँ पर ये विद्रोह देखने को मिला था। खासी जो आंदोलन था ये राजा तीरथ सिंह, मुकुंद सिंह व बार मानिक के नेतृत्व में आंदोलन हुआ और ये अठारह सौ उनतीस से अठारह सौ बत्तीस के बीच में हुआ, जो खासी पहाड़ी यानी कि असम व मेघालय के क्षेत्रों में ये आंदोलन हुआ था। वहीं अगर हम बात करें कोल विद्रोह की तो बुद्धो भगत एवं गंगा नारायण इसके नेतृत्वकर्ता थे और अठारह सौ इकतीस बत्तीस में ये आंदोलन हुआ था। छोटा नागपुर पठार जो है ये वाला क्षेत्र इस विद्रोह से प्रभावित था। रंपा विद्रोह इसके जो नेतृत्वकर्ता थे अल्लूरी सीतारामजू थे और सत्रह सौ उन्यासी में ये अठारह सौ उन्यासी में ये विद्रोह संपन्न हुआ था, जो आंध्र प्रदेश क्षेत्र में ये विद्रोह संपन्न हुआ था। खोंड जो विद्रोह है ये चक्र बिश्नोई इसके नेतृत्वकर्ता थे और यह अठारह सौ छियालीस से अड़तालीस और अठारह सौ पचपन में ये विद्रोह हुआ था। ये उड़ीसा खोंडम खोंडमल क्षेत्र में ये विद्रोह हुआ था। संथाल विद्रोह इसके नेतृत्वकर्ता बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सिद्धू और कानू थे और अठारह सौ पचपन छप्पन में ये विद्रोह हुआ और राजमहल की पहाड़ी जो पश्चिम बंगाल में है ये वाला क्षेत्र इससे प्रभावित था। मुंडा विद्रोह बिरसा मुंडा के नेतृत्व में हुआ अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ ईस्वी के बीच में और ये जो है कहाँ पर हुआ था? तो छोटा नागपुर के इलाके में हुआ था। भील विद्रोह इसका नेतृत्व दौलत सिंह ने किया। उन्नीस सौ चौदह उन्नीस सौ पंद्रह में ये विद्रोह हुआ था और बांसवाड़ा एवं डूंगरपुर दक्षिणी जो राजस्थान है उस क्षेत्र में भील विद्रोह जो है वो हुआ था।
वहीं दोस्तों अगर हम बात करें पावना विद्रोह की, तो पावना विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के बीच में हुआ था और इसके प्रमुख नेता ईशान चंद्र राय, शंभूनाथ पाल एवं केशव चंद्र केशव चंद्र राय थे। तो इस तरीके से दोस्तों हम देखते हैं कि कई सारे जनजातीय आंदोलन हुए और इसके नेतृत्वकर्ता अलग अलग थे। अगला देखते हैं दोस्तों, बेलूथम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व कहाँ किया था? तो ये किया था केरल में। भीलों द्वारा मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में अंग्रेजों के विरुद्ध विरुद्ध क्रांति प्रारंभ की थी। इसके बाद में दोस्तों अगर हम देखें गढ़ गड़करी विद्रोह का केंद्र किस स्थान पर थी? तो ये था कोल्हापुर। जनजातीय लोगों के लिए आदिवासी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था ठक्कर बापा ने। और ठक्कर बापा सबसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने आदिवासियों के लिए जन सॉरी जनजातीय लोगों के लिए आदिवासी शब्द का प्रयोग किया था। खैरबार आदिवासी आंदोलन किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था अठारह सौ चौहत्तर में। मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो मोपला विद्रोह जो है दोस्तों वो केरल में मालाबार तट के इलाके में हुआ था। नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पर बॉक्स में दिया हुआ है नोट के तौर पर कि गोविंदगिरी में मेवाड़, बांगड़ और आसपास के क्षेत्रों में निवास करने वाले भीलों ने सामाजिक सुधार के लिए लसोड़िया आंदोलन प्रारंभ किया था। तो सामाजिक सुधार के लिए मेवाड़ बंग और गोविंदगिरी में भीलों द्वारा कौन सा आंदोलन चलाया गया था? तो ये चलाया गया था लसोड़िया आंदोलन। अहोम विद्रोह जो अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस के बीच में हुआ था, ये किस राज्य से संबंधित था? तो ये था असम राज्य से। राम सिंह के नेतृत्व में संचालित कूका आंदोलन की शुरुआत मूलतः किसके द्वारा की गई थी? तो इसके जो नेतृत्वकर्ता थे भगत जवाहर मल थे, जो सेना के द्वारा साहिब थे, सेन के द्वारा साहिब थे। महाराष्ट्र में कौन सा विद्रोह हुआ था? तो महाराष्ट्र में भील विद्रोह जो है वो हुआ था। बिरसा मुंडा ने एकेश्वरवाद की स्थापना पर बल दिया था। दोस्तों यहाँ पर किसान विद्रोह, किसान एवं नागरिक विद्रोह के बारे में दिया हुआ है। तो आप अगर देखें तो अलग अलग स्टेट में कौन कौन सा विद्रोह हुआ था इसके बारे में बहुत ही अच्छा कलेक्शन यहाँ पर है। तो पंजाब में अगर देखा जाए तो कूका विद्रोह अठारह सौ चालीस अठारह सौ बहत्तर के बीच में, नेतृत्वकर्ता भगत जवाहरमल, बालक सिंह और राम सिंह कूका। इसके अलावा अगर हम नीचे आएँ तो राजस्थान, राजस्थान में भील विद्रोह और इसके नेतृत्वकर्ता दशरथ हीरिया और हीरिया सेवाराम। गुजरात में देखा जाए तो कच्छ विद्रोह, नेतृत्व जो इसका किया था भारतमल झरेजा, और इसमें जो हुआ था एक बघेरा विद्रोह अठारह सौ अठारह में। इसके बाद में अगर महाराष्ट्र में देखा जाए तो महाराष्ट्र में जो है गडकरी विद्रोह अठारह सौ चौवालीस में संपन्न हुआ था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे बाबाजी अहिर के अहिरेकर थे। गडकरी मराठा किले के संरक्षक थे। वहीं अगर हम देखें पश्चिमी घाट, तो पश्चिमी घाट पर जो दोस्तों रामोसी विद्रोह हुआ था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो थे चित्तर सिंह और वासुदेव और उसके बाद में बलवंत फड़के। रामोसी विद्रोह अठारह सौ बाईस में हुआ था और ये कहाँ पर हुआ था तो ये पश्चिमी घाट पर हुआ था। और ये विद्रोह जो है दोस्तों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आगे अगर हम बात करें कर्नाटक विद्रोह की, कर्नाटक राज्य में कौन कौन सा विद्रोह हुआ है तो इसमें किट्टूर विद्रोह जो है कर्नाटक और किट्टूर एक जैसा देखने को लगता है। तो कर्नाटक में जो है किट्टूर विद्रोह हुआ अठारह सौ चौबीस से अठारह सौ उनतीस में और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो चेन्नम्मा और यरप्पा थे। इसके बाद में अगर हम बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु में पॉलीगारो का विद्रोह और गंजाम विद्रोह हुआ था। पोलीगारो विद्रोह अठारह सौ एक में और गंजाम विद्रोह अठारह सौ से अठारह सौ पाँच में हुआ था। पोलीगारो विद्रोह का नेतृत्वकर्ता काटबामन थे और वहीं गंजामन गंजाम विद्रोह का नेतृत्वकर्ता श्रीकर भंज थे। वहीं अगर हम नीचे से देखें दोस्तों तो आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में दो बहुत ही इम्पोर्टेंट विद्रोह हुआ था। एक तो जो था रंपा विद्रोह जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये हुआ था अठारह सौ उन्यासी में और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे सीतारामजू राजू थे सीताराम राजू थे। इसके अलावा जो नेक्स्ट विद्रोह हुआ था आंध्र प्रदेश में वो था चेंचू आदिवासी आंदोलन उन्नीस सौ बीस में। इसके नेतृत्वकर्ता मोतीलाल तेजावत थे। उसके बाद में अगर हम बात करें पूर्वी गोदावरी में तो यहाँ पर एक विद्रोह हुआ था जिसे कोल कोया विद्रोह के नाम से जाना जाता है और ये विद्रोह अठारह सौ उन्यासी अस्सी के बीच में हुआ था और इसके नेतृत्वकर्ता टोम्मा सोरा थे। नेक्स्ट अगर देखें दोस्तों उड़ीसा में, तो उड़ीसा में जो है दो विद्रोह बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, खोंड और पाइका। तो उड़ीसा में खोंड विद्रोह अठारह सौ सैंतीस में चक्र बिश्नोई के नेतृत्व में हुआ और पाइका विद्रोह अठारह सौ सत्तर में बख्शी जगन जगबंधु के नेतृत्व में हुआ। वहीं संभलपुर विद्रोह अठारह सौ तैंतीस से अठारह सौ बासठ के विद्रोह में के टाइम पर हुआ और इसके नेतृत्वकर्ता सुरेंद्र साई थे।
पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल का जो विद्रोह है दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पश्चिम बंगाल में सन्यासी विद्रोह अठारह सौ सत्तर में हुआ और इसके नेतृत्वकर्ता सन्यासी थे जो गिरी संप्रदाय के थे। इसके अलावा फ़कीर विद्रोह, सन्यासी, फ़कीर, पागलपंथी, फराइजी, भूमि भूमिज, ये सारे जो एक तरीके से जो बाबा टाइप का जो आंदोलन है वो सारे कहाँ से हुए हैं? पश्चिम बंगाल से। तो फ़कीर विद्रोह जो है ये अठारह सौ छिहत्तर सत्रह सौ छिहत्तर में हुआ और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे मजनू शाह चिराग थे। पागलपंथी विद्रोह जो है ये अठारह सौ तेरह में हुआ और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे करम शाह और टीपू मार मीर थे। फराइजी विद्रोह अठारह सौ बीस में दादू मियाँ के नेतृत्व में संपन्न हुआ पश्चिम बंगाल में। इसके अलावा जो लास्ट विद्रोह पश्चिम बंगाल में हुआ वो था भूमिज विद्रोह। कब हुआ? ये अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में हुआ था। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें बिहार राज्य की, तो बिहार में जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विद्रोह हुआ जिसका नाम है बहाबी आंदोलन। बहाबी विद्रोह अठारह सौ तीस से अठारह सौ साठ के बीच में हुआ और इसके नेतृत्वकर्ता सैयद अहमद बरेलवी थे। आगे अगर हम ऊपर की ओर अब जाएं तो यहाँ पर देखेंगे कि अलग अलग जो पूर्वोत्तर राज्य हैं वहाँ पर भी कई सारे आंदोलन हुए। तो नागालैंड के आंदोलन की बात करें तो यहाँ पर नागा विद्रोह, यहाँ पर नाम से ही पता चल जाएगा कि किस राज्य में है, तो इसके नेतृत्वकर्ता ध्यान रखना है और कब हुआ था, तो यह अट्ठारह उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो रानी गोंडीलियू थी। इसके अलावा असम की बात करें, सॉरी मणिपुर में देख लें तो मणिपुर में एक कुकी विद्रोह हुआ था जो उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। असम की बात करें दोस्तों तो असम में दो विद्रोह बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस में हुआ था गोमधर कुंवर के नेतृत्व में, और खासी विद्रोह जो अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ तैंतीस में हुआ था राजा तीरथ सिंह के नेतृत्व में। दोस्तों खासी जो है यहाँ की एक जनजाति भी है, उसी जनजाति के द्वारा खासी विद्रोह संपन्न हुआ था। साथ ही साथ में गारो खासी और जयंतिया नामक पहाड़ियाँ भी जो है असम क्षेत्र में देखने को मिलती है। ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें सिक्किम की, तो सिक्किम में चेरो विद्रोह हुआ था जो अठारह सौ एक में हुआ था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे भूषण सिंह थे। लास्ट जो है हमारा वो है, देखिए दोस्तों, कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस में नेतृत्व बुद्धो भगत, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में नेतृत्वकर्ता सिद्धू और कानू, खैरबर विद्रोह ये जो हुआ था ये हुआ <clears throat> अट्ठारह सौ चौहत्तर में मुंडा विद्रोह, अट्ठारह सौ निन्यानवे में तान भगत आंदोलन उन्नीस सौ चौदह में, और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे जतरा भगत। और युआन व जुआंग विद्रोह अट्ठारह सौ सड़सठ से अठारह सौ अड़सठ में नेतृत्वकर्ता थे रन नायक। और ये सारे जो विद्रोह हुए हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये झारखंड राज्य में संपन्न सारे विद्रोह हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर जो है कितने सारे विद्रोह हुए हैं और अलग-अलग राज्यों में ये विद्रोह देखने को मिला है। गोगी नेगी गंगा <clears throat> Gogi Negi रांगा बायकुलू भारतीय स्वतंत्रता सेनानी, संसद नेता तथा भारतीय किसान आंदोलन के पिता माने जाते हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर विभिन्न किसान आंदोलन के बारे में दिया हुआ है और उससे प्रभावित क्षेत्रों का वर्णन किया है। यहाँ पर आंदोलन है और यहाँ पर प्रभावित क्षेत्र, यहाँ पर नेतृत्वकर्ता और यहाँ पर कारण दिया हुआ है। तो मोपला विद्रोह मोपला विद्रोह दोस्तों दो चरणों में हुआ था। पहला जो चरण था वो अठारह सौ छत्तीस से उन्नीस सौ चौवन के बीच में चला और उसके बाद में जो दूसरा चरण था वो उन्नीसवीं उन्नीस सौ के बाद हुआ। तो मोपला विद्रोह मालाबार क्षेत्र में हुआ और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे के एन हाजी थे। कारण जो था, अंग्रेजों द्वारा नई राजस्व व्यवस्था लागू की गई थी और राजस्व की जो दर थी वो बहुत ज़्यादा ऊंची थी, इसी वजह से ये विद्रोह किया गया। नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ अठारह सौ साठ के बीच में बंगाल के क्षेत्र में संपन्न हुआ और नील विद्रोह के बारे में जानकारी जो है नील दर्पण में मिलती है, जिसके जो रचयिता हैं नील बंधु हैं, दीन बंधु हैं। इसके अलावा अगर इसके नेतृत्वकर्ता की बात करें तो ये दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया और इसका कारण था यूरोपीय लोगों द्वारा किसानों से बलपूर्वक नील की खेती करवाना। पाबना विद्रोह बंगाल के क्षेत्र में हुआ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ तिहत्तर और अठारह सौ छिहत्तर के बीच में ये विद्रोह हुआ था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे ईशान चंद्र राय, शंभुनाथ पाल तथा केशव चंद्र राय थे। और इसका जो प्रमुख कारण था दोस्तों, अधिक लगान तथा वर्ष अठारह सौ उनसठ के अधिनियम के अंतर्गत मिली काश्तकारों की ज़मीन पर कब्जे के विरुद्ध षड्यंत्र और बेदखली। वहीं अगर हम बात करें दक्खन विद्रोह की तो दक्खन विद्रोह अठारह सौ चौहत्तर पचहत्तर में महाराष्ट्र में हुआ और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे बाबा साहब देशमुख थे।
इसका जो कारण था, रैयतवाड़ी वाले क्षेत्र के किसान कर्ज अदायगी को लेकर महाजनों के जाल में फंस गए थे और कपास की गिरती कीमतें व अकाल के बावजूद लगान की दर अत्यधिक में अत्यधिक वृद्धि हो रही थी। चूँकि इनका जो फसल है वो बर्बाद हो रहा था, उसके बावजूद भी जो है क्या हो रहा था कि लगान की जो कीमतें हैं, लगान की जो मांग है वो बढ़ती जा रही थी। इसी वजह से दक्कन क्षेत्र यानी कि महाराष्ट्र में दक्कन विद्रोह अठारह सौ चौहत्तर पचहत्तर में बाबा साहब देशमुख के नेतृत्व में किया गया। इसके अलावा अगर दोस्तों हम बात करें चंपारण विद्रोह की, तो चंपारण विद्रोह बिहार में रामनगर, मोतिहारी, बेतिया और मधुबनी क्षेत्र में संपन्न हुआ और ये महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुआ था। और चंपारण विद्रोह जो है तिनकठिया प्रणाली के विद्रोह में विरोध में हुआ था। वही दोस्तों अगर हम बात करें खेड़ा विद्रोह की, खेड़ा विद्रोह जो है वो गुजरात खेड़ा से संबंधित है और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे महात्मा गांधी और वल्लभ भाई पटेल थे। इसका जो मुख्य कारण था, फसल बर्बाद होने के बावजूद सरकार द्वारा मालगुजारी वसूल किया जा रहा था और इसी का विरोध करते हुए खेड़ा में खेड़ा विद्रोह जो है वो संपन्न हुआ। अवध किसान आंदोलन ये जो है दोस्तों प्रतापगढ़, रायबरेली, सुल्तानपुर और फैज़ाबाद में ये विद्रोह संपन्न हुआ और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे झिंगुरी लाल सिंह और बाबा रामचंद्र थे। ये इसका जो कारण था अवध आंदोलन का, अवध आंदोलन अवैध लगान व बेदखली अधिनियम लागू किया गया। अवध मालगुजारी अधिनियम से लगान में बढ़ोतरी की गई। यही कारण था कि अवध में किसानों ने उन्नीस सौ बीस में आंदोलन किया। एका आंदोलन, ये आंदोलन जो है बाराबंकी, हरदोई और सीतापुर में हुआ और इसके जो हैं नेतृत्वकर्ता मदारी पासी थे और इसका जो प्रमुख कारण था वो था लगान में वृद्धि। मोपला विद्रोह की अगर हम बात करें दोस्तों तो इसका जो द्वितीय चरण था मोपला विद्रोह का उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ और ये हुआ मालाबार तट पर और इसके जो हैं नेतृत्वकर्ता अली मुदलियार थे और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तो इसको आप ध्यान रखिएगा। और इसका जो कारण था अधिक लगान और किसानों की बेदखली थी। यही वजह है कि यहाँ पर मोपला विद्रोह का द्वितीय चरण देखने को मिला। इसके बाद में बारदोली सत्याग्रह, सूरत का बारदोली तालुका इससे प्रभावित था प्रभावित था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल और प्रमुख कारण लगान में बढ़ोतरी। दोस्तों अगर देखा जाए तो सारे जो जितने भी किसान आंदोलन हुए हैं उन सभी किसान आंदोलनों का प्रमुख कारण भू राजस्व में बढ़ोतरी थी और कहीं ना कहीं किसानों की भूमि या फिर जमींदारों का जो जमींदारी थी उनका छिन जाना विद्रोह का प्रमुख कारण बना।
दोस्तों अगर हम बात करें पंजाब में किसान आंदोलन की तो उन्नीस सौ तीस और उन्नीस सौ चालीस के बीच में ये आंदोलन हुआ और जालंधर, अमृतसर, होशियारपुर और लौलपुरा, शेखपुरा जो है ये क्षेत्र प्रभावित था। और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे सोहन सिंह भाकना, ज्वाला सिंह, तेज सिंह और मास्टर हरि सिंह और बाबा, ये इसके नेतृत्वकर्ता थे। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो प्रमुख कारण क्या था, तो भू राजस्व में कटौती, ऋणों के भुगतान का में स्थगन, तत्कालीन कारण अमृतसर व लाहौर में भू राजस्व का पुनर्निर्धारण और राजस्व का पुनर्निर्धारण, नहर कर में वृद्धि। इस तरीके से अगर देखा जाए तो पंजाब में किसान आंदोलन जो हुआ इसका भी जो प्रमुख कारण था वो था किसानों द्वारा जो लगान दिया जा रहा था उसमें लगान में वृद्धि की गई थी। तेभागा आंदोलन की बात करें अगर दोस्तों, तेभागा आंदोलन ये हुआ उन्नीस सौ छियालीस में और ये दिना दिनाजपुर, रंगपुर और मदीनापुर चौबीस परगना के क्षेत्र में ये आंदोलन संपन्न हुआ था। और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे कंपाराम <coughs> सॉरी कंपाराम भवन सिंह और मूली सिंह थे। इसका जो मुख्य कारण था, बटाईदारों ने निर्णय लिया कि वे जोतदारों को आधे के स्थान पर एक तिहाई उपज देंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तेलंगाना आंदोलन की तो ये तेलंगाना क्षेत्र में हुआ उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में और यह जो है एक सामूहिक नेतृत्व इसका किया गया और इसमें इसका कारण था निजाम, जमींदार और साहूकार तथा व्यापारियों के विरुद्ध संघर्ष किसानों द्वारा किया गया। भारत की स्वतंत्रता के पश्चात चलाए गए भू भूदान आंदोलन का नेतृत्व विनोबा भावे द्वारा किया गया था, जिसमें जमींदारों को किसान दान किसानों को भूमि दान करने के लिए प्रेरित किया गया। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है ब्रिटिश भारत में शिक्षा का विकास। दोस्तों अगर हम देखें तो ब्रिटिश भारत में शिक्षा के विकास के लिए थोड़े बहुत काम किए गए, हालांकि इसके पीछे जो उनका उद्देश्य था वो अपने हितों की पूर्ति करना था। उसके बावजूद भी देखा जाए तो कई सारे स्कूल्स कॉलेज की स्थापना जो है भारत में वो ब्रिटिश काल में की गई थी। तो चलिए हम देखते हैं। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को शेयर कर रहे होंगे और वीडियो अगर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं थोड़ा जल्दी इसलिए रीड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों का टाइम जो है वो बच सके। चलिए शुरू करते हैं। व्यक्तिगत प्रयासों से सर्वप्रथम कलकत्ता में शिक्षा हेतु मदरसा की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो वो किया गया वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा। वर्ष सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया सर विलियम जोन्स के द्वारा।
नोट में दिया हुआ है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के अधीन सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद चार्ल्स विल्किंस ने किया था तथा कालिदास की प्रसिद्ध रचना अभिज्ञान शकुंतलम का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद सर विलियम जोन्स द्वारा किया गया था। नेक्स्ट अगर देखें, वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो ये किया था जोनाथन डंकन ने। नेक्स्ट, वर्ष अठारह सौ ईस्वी में कलकत्ता में असैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण हेतु फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। किस अधिनियम के द्वारा भारत में शिक्षा के प्रसार हेतु एक लाख रुपए खर्च करने का अधिकार गवर्नर जनरल को दिया गया था? तो ये दिया गया था चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह में। आंग्ल प्राच्य विवाद किससे संबंधित है? तो ये है भारत में शिक्षा पद्धति लागू करने के तरीकों से। नोट दिया हुआ है, भारत में शिक्षा प्रसार हेतु आंग्लवादी यूरोपीय ज्ञान एवं अंग्रेजी भाषा के समर्थक <clears throat> थे, जबकि प्राच्यवादी भारतीय पारंपरिक ज्ञान एवं भारतीय भाषाओं के समर्थक थे। आगे अगर देखा जाए तो शिक्षा के संबंध में विख्यात अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत के प्रमुख प्रवर्तक कौन थे? तो ये थे ये था ऑकलैंड। लॉर्ड मैकाले किस शिक्षा पद्धति से संबंधित है? तो वो है अंग्रेजी शिक्षा पद्धति से। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की शुरुआत कब हुई? तो ये अठारह सौ पैंतीस के मैकाले के संस्करण पत्र से। भारत में अंग्रेजी शिक्षा किस वायसराय के शासनकाल में आरंभ की गई? तो ये किया गया लॉर्ड विलियम बेंटिक के शासनकाल में। किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो ये है वुड घोषणा पत्र जो अठारह सौ चौवन में आया था। वर्ष अठारह सौ सैंतीस में गांधी जी द्वारा प्रस्तुत वार्धा योजना किससे संबंधित था? तो ये भी शिक्षा से संबंधित थी। आगे अगर हम बात करें, वुड घोषणा पत्र के सुझाव पर कलकत्ता, बम्बई तथा मद्रास में किस वर्ष विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई? तो ये किया गया अठारह सौ सत्तावन में। नोट में दिया हुआ है, मनुस्मृति वह प्रथम ग्रंथ है जिसका अनुवाद सबसे पहले संस्कृत से अंग्रेजी भाषा में a code of Gentoo laws के नाम से प्रकाशित हुआ था।
पेरिस स्थित रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता किस भारतीय को प्रदान की गई थी? तो ये किया गया था माइकल मधुसूदन दत्त को। बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके प्रयासों से की गई? तो डी के कार्वे के प्रयास से। भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए किसने प्रबल रूप से वकालत की थी? तो ये थे मदन मोहन मालवीय। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। नेक्स्ट अगर देखें, नोट में दिया हुआ है, भारत में शिक्षा के क्षेत्र में विकास के लिए एनी बेसेंट ने वर्ष अठारह सौ अंठानवे में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो वर्ष उन्नीस सौ सोलह में मदन मोहन मालवीय जी के प्रयासों से बनारस विश्वविद्यालय के नाम से जाना गया, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के नाम से जाना गया। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो वर्ष अठारह सौ सत्रह में डेविड हेयर के सहयोग से कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया राजा राम मोहन राय के द्वारा। आगे अगर देखे जाए दोस्तों तो वर्ष अठारह सौ सैंतालीस में रुकड़ी इंजीनियरिंग कॉलेज के रूप में भारत में प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया जेम्स टॉमसन के द्वारा। दोस्तों अंग्रेज़ों के शासनकाल में प्रमुख कुछ शिक्षा आयोग का गठन किया गया और उन शिक्षा आयोगों के माध्यम से सुझाव दिए गए और उसी के आधार पर जो है शिक्षा व्यवस्था को लागू किया गया। तो यहाँ पर कुछ शिक्षा आयोग दिए हुए हैं और इसमें समितियों का नाम है और इधर गवर्नर जनरल या वायसराय हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें चार्ल्स वुड जी डिस्पैच, तो ये अठारह सौ चौवन में आया था और इस टाइम पर लॉर्ड डलहौजी जो हैं वो गवर्नर जनरल थे। हंटर आयोग अठारह सौ बयासी में आया और अठारह सौ इस, इस टाइम पे जो वायसराय थे वो लॉर्ड रिपन थे। ये सारे जो आयोग है दोस्तों ये है शिक्षा आयोग, शिक्षा से संबंधित आयोगों का गठन किया गया था। नेक्स्ट जो था उन्नीस सौ दो में आया रैले आयोग, जिसे विश्वविद्यालय आयोग के नाम से भी जाना जाता है। ये लॉर्ड कर्जन के नेतृत्व में आया था। इस टाइम पर अगर देखा जाए उन्नीस सौ सत्रह में एक और आयोग आया जिसको सैडलर आयोग के नाम से जाना जाता है और इस टाइम पर जो वायसराय थे वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। इंच कैप आयोग उन्नीस सौ तेईस में आया और इस टाइम पर वायसराय कौन थे? तो वो थे लॉर्ड रीडिंग।
हार्टोंग समिति प्राथमिक शिक्षा के ऊपर आई थी और ये आया था उन्नीस सौ उनतीस में, और इसके जो वायसराय थे इस टाइम पर लॉर्ड इरविन थे। इसके बाद में देखें तो वो है लिंडसे आयोग जो प्रौढ़ शिक्षा पर आया था उन्नीस सौ उनतीस में ही, और इस टाइम भी वायसराय कौन थे तो वो थे लॉर्ड इरविन। नेक्स्ट जो था सर्जेंट आयोग उन्नीस सौ चौवालीस में आया था और इस टाइम पर वायसराय कौन थे तो लॉर्ड बेबेल। सबसे अंतिम जो था वो था राधा कृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस में आया था और इसके जो इस टाइम पर वायसराय जो थे वो थे लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम देखें तो आधुनिक भारत में प्रेस का विकास, ये आज हम लास्ट टॉपिक कर रहे हैं, इसके बाद में हम अगले वीडियो में अगला टॉपिक को कवर करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को आप लोग शेयर कर रहे होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुँचाने का प्रयास कर रहे होंगे ताकि उनकी तैयारी भी अच्छे तरीके से हो सके। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। भारत का प्रथम समाचार पत्र the Hind the Bengal gazette किस वर्ष प्रकाशित किया गया था? तो वर्ष सत्रह सौ अस्सी में। किसके द्वारा? तो ये जेम्स ऑगस्टस हिक्की के द्वारा। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के समय पारित हुआ? तो ये हुआ था लॉर्ड लिटन के टाइम पर। वर्ष अठारह सौ छियासठ में संपादित ज्ञान प्रदियन प्रदायिनी पत्रिका का संस्थापक कौन था? तो नवीन चंद्र राय। भारत में सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप किसने लागू किया था? तो ये किया था लॉर्ड वेलेजली ने। नेक्स्ट, अल हिलाल एवं अल बलाग नामक पत्रिकाएं किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? तो ये किया गया था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? तो ये किया था शिशिर कुमार घोष ने। रामचंद्र चटर्जी सॉरी रामानंद चटर्जी द्वारा बंगाली भाषा में संपादित मॉडर्न रिव्यू पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? तो ये कलकत्ता से। नोट में दिया हुआ है, वर्ष अठारह सौ अठहत्तर में vernacular press act Lord Ripon ने वर्ष अठारह सौ छियासी में रद्द कर दिया। रिपन को प्रेस का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। पत्रक पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो वो थे बाल गंगाधर तिलक। एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किसने किया था? तो ये किया था होम रूल पार्टी ने। नेक्स्ट देखें, थोड़ा कलर इसका जो है वो चेंज कर लेते हैं, इसमें मजा आएगा। चलिए देखते हैं आगे। तो भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो ये था हिंदी पैट्रियट। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने प्रारंभ किया था? तो ये तारकनाथ दास ने। नोट में दिया हुआ है, कानपुर से प्रकाशित प्रताप समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजौलिया आंदोलन को पूरे भारत में चर्चा का विषय बना दिया था। नेक्स्ट है दोस्तों, फारसी साप्ताहिक मिरात उल अखबार किसके द्वारा प्रकाशित होता था? तो ये होता था राजा राममोहन राय के द्वारा। नेक्स्ट है, रॉबर्ट नाइट ने कलकत्ता से वर्ष अठारह सौ अठहत्तर में अंग्रेजी भाषा की किस पत्रिका का संपादन किया था? तो ये किया था स्टेट स्टेट्समैन। यहाँ पर दिया हुआ है नोट में, अंग्रेजी समाचार पत्र लीडर का संपादन मदन मोहन मालवीय ने अभ्युदय पत्रिका के पश्चात किया था। नेक्स्ट देखें अगर दोस्तों, तो वर्ष अठारह सौ इकसठ में इंडियन मिरर नामक अखबार का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो ये भी कलकत्ता से होता था। बहिष्कृत भारत पत्रिका से संबंध किसका संबंध है? तो ये है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। हरिजन पत्रिका के प्रारंभकर्ता कौन थे? महात्मा गांधी। लिटन द्वारा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित कर किस वर्ष भारतीय समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगाया गया था? तो ये अठारह सौ अठहत्तर में। नोट में दिया हुआ है, वर्ष उन्नीस सौ बीस में लाहौर से लाजपत राय द्वारा उर्दू में वंदे मातरम समाचार पत्र प्रारंभ किया गया था। सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। लीडर अखबार किस कार्य के लिए प्रसिद्ध था? तो उदारवादियों की नीतियों का प्रचार करने के लिए। अंग्रेजी साप्ताहिक पत्र वंदे मातरम के साथ किसका संबंध है? तो वो है अरविंद घोष का। किस पत्रिका ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर का समर्थन किया था? तो ये किया था पायनियर ने। नोट है, नील आंदोलन का समर्थन करने वाली पत्रिका हिंदी पैट्रियट के संपादक हरीश चंद्र मुखर्जी थे। आगे अगर देखा जाए तो स्वदेश वाहिनी नामक पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ये थे केश के रामकृष्णन पिल्ले।
अंग्रेजी समाचार पत्र डिपेंडेंट किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो मोतीलाल नेहरू के द्वारा। मराठी भाषा की पत्रिका केसरी के संपादक कौन थे? तो ये थे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। इंडियन नेशन अखबार का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो ये पटना से होता था। नोट में दिया हुआ है, कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के समाप्त होने के एक सप्ताह बाद कलकत्ता के समाचार पत्र the Hindu Indian mirror ने लिखा, बम्बई में आयोजित प्रथम राष्ट्रीय कांग्रेस भारत में ब्रिटिश शासन के इतिहास में एक महत्वपूर्ण अध्याय जोड़ती है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, ये हमारा आज का लास्ट पेज होगा, तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है प्रमुख समाचार पत्र एवं पत्रिकाएं, और यहाँ पर पत्र पत्रिकाओं का नाम है, यहाँ पर प्रकाश प्रकाशन वर्ष है, संस्थापक, स्थान और किस भाषा में वो पत्रिकाएं छपती थी उसका भी वर्णन किया गया है। तो बंगाल गजट सत्रह सौ अस्सी में यह प्रकाशित हुई और संस्थापक जो थे इसके जेम्स ऑगस्टस हिक्की थे। कलकत्ता में ये जो है ये पत्रिका प्रकाशित होती थी और इसकी जो भाषा थी वो थी अंग्रेजी। दूसरा बंगाल गजट अठारह सौ सोलह में गंगाधर भट्टाचार्य द्वारा स्थापित किया चालू किया गया और ये भी कलकत्ता में था और ये भी अंग्रेजी भाषा में संपादित होता था। समाचार दर्पण अठारह सौ सोलह में मॉर्स मॉर्समैन के नेतृत्व में और ये भी कलकत्ता से संपादित होता था और बंगाली भाषा में ये पत्रिका जो है वो संपादित होती थी। दिग्दर्शन दिग्दर्शन पत्रिका जो है अठारह सौ अठारह में प्रकाशित हुई और मॉर्शमैन के द्वारा ये प्रकाशित किया गया और कलकत्ता में इसको प्रकाशित किया जाता था और ये बंगाली भाषा में लिखी होती थी। संवाद कौमुदी अठारह सौ इक्कीस में ये पत्रिका प्रकाशित हुई। इसके जो संस्थापक थे राजा राम मोहन राय थे और कलकत्ता से ये पत्रिका संपादित होती थी। दोस्तों कलकत्ता से बहुत सारी पत्रिकाएं जो है वो संपादित होती थी। इसके अलावा अगर देखा जाए तो संवाद कौमुदी जो थी वो बंगाली भाषा की पत्रिका थी। मिरातुल अखबार मिरातुल अखबार जो है वो अठारह सौ बाईस में राजा राम मोहन द्वारा प्रकाशित किया जाता था और ये भी कलकत्ता से प्रकाशित होता था, लेकिन ये फारसी भाषा में प्रकाशित किया जाता था। इसके बाद में अगर हम बात करें बॉम्बे समाचार, तो बॉम्बे समाचार जो है वो अठारह सौ बाईस में प्रकाशित हो, हो, हुआ और ये जो है फर्द फरदूनजी मार्जवान द्वारा प्रकाशित होता था और ये बम्बई से प्रकाशित होता था। ये गुजराती भाषा की पत्रिका थी। बंगदत्त अठारह सौ तीस में द्वारकानाथ टैगोर और प्रसन्न टैगोर द्वारा ये संचालित होता था और ये भी कलकत्ता से और बंगाली भाषा में। जामे जमशेद अठारह सौ इकतीस में ये प्रकाशित हुआ और पी एम मोतीवाला इसके संस्थापक थे और बम्बई से ये पत्रिका प्रकाशित होती थी और फारसी भाषा में थी। रफ्त गुफ्तार अठारह सौ इक्यावन में दादा भाई नौरोजी द्वारा और बम्बई में ये भी प्रकाशित होता था गुजराती भाषा में। सत्यप्रकाश अठारह सौ बावन में करसोनदास मूलजी के नेतृत्व में और ये अहमदाबाद नगर से प्रकाशित होता था गुजराती भाषा में। हिंदू पेट्रियट ये अठारह सौ तिरपन में प्रकाशित हुआ गिरीश चंद्र घोष और हरीश चंद्र मुखर्जी द्वारा कलकत्ता में और ये अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होता था। सोम प्रकाश अठारह सौ उनसठ में यह प्रकाशित हुआ ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा कलकत्ता में ये पत्रिका प्रकाशित होती थी और बंगाली भाषा की ये पत्रिका थी। इंडियन मिरर अठारह सौ इकसठ में देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा और मनमोहन मनमोहन घोष द्वारा ये प्रकाशित होता था। कलकत्ता में जो है ये पत्रिका चलती थी और ये अंग्रेजी भाषा की पत्रिका थी। आगे अगर हम बात करें टाइम्स ऑफ इंडिया, तो ये अठारह सौ इकसठ में प्रकाशित हुआ अंग्रेजी प्रेस के द्वारा और ये बम्बई में प्रकाशित हुआ अंग्रेजी भाषा में। इंदु प्रकाश अठारह सौ बासठ में जस्टिन रनाडे के नेतृत्व में बम्बई में और मराठी भाषा में यह प्रकाशित हुआ। नेटिव ओपिनियन अठारह सौ चौंसठ में बी एन मांडलिक बम्बई में और अंग्रेजी भाषा में ये पत्रिका चली थी। पायनियर अठारह सौ पैंसठ में अंग्रेजी प्रेस के द्वारा इलाहाबाद में अंग्रेजी भाषा में। कवि बचन सुधा अठारह सौ सड़सठ में भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा वाराणसी वाराणसी से यह पत्रिका संचालित होती थी हिंदी भाषा में। अमृत बाजार पत्रिका अठारह सौ अड़सठ में मोतीलाल घोष और शिशिर घोष द्वारा ये संचालित होता था और कलकत्ता में कलकत्ता से ये पत्रिका चलती थी बंगाली भाषा में। मद्रास मेल अठारह सौ अड़सठ में अंग्रेजी प्रेस द्वारा मद्रास में और ये अंग्रेजी भाषा की पत्रिका थी। बंग दर्शन अठारह सौ तिहत्तर में बंकिम चंद्र भट्ट द्वारा कलकत्ता में यह संपादित होता था और बंगाली भाषा में ये थी। The Tribune the Tribune अठारह सौ इक्यासी में सर दयाल सिंह मजीठिया द्वारा लाहौर में और अंग्रेजी भाषा की ये पत्रिका थी। हिंदू प्रदीप ये अठारह सौ सतहत्तर में प्रकाशित हुई, बाल कृष्ण भट्ट द्वारा प्रकाशित किया गया और वाराणसी में ये पत्रिका जो है प्रकाशित होती थी हिंदी भाषा में।
हिंदू अठारह सौ अठहत्तर में अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होने वाली एक पत्रिका थी जिसके संस्थापक राघवाचारी थे और ये मद्रास में प्रकाशित होती थी। बंगाली अठारह सौ बंगाली जो पत्रिका है वो अठारह सौ उन्यासी में एस एन बनर्जी के द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होती थी कलकत्ता में। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो बंगवासी बंगवासी जो पत्रिका है वो अठारह सौ इक्यासी में जोगिंदर जोगिन जोगिंदर नाथ बोस के द्वारा बंगाली भाषा में प्रकाशित होती थी कलकत्ता में। वहीं अगर मराठा पत्रिका की बात करें तो अठारह सौ इक्यासी में इसकी स्थापना हुई और अंग्रेजी भाषा में ये पत्रिका अंग्रेजी भाषा में ये पत्रिका चलती थी और बाल गंगाधर जो तिलक थे इसके संस्थापक थे। केसरी इसके जो भी संस्थापक थे बाल गंगाधर तिलक, बम्बई में ये पत्रिका चलती थी लेकिन ये जो है मराठी भाषा की पत्रिका थी। इंडिया अठारह सौ नब्बे में दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक, बम्बई की पत्रिका और अंग्रेजी भाषा में ये चलती थी। हिंदुस्तान स्टैंडर्ड अठारह सौ निन्यानवे में सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा दिल्ली में अंग्रेजी भाषा की पत्रिका। इंडियन ओपिनियन महात्मा गांधी द्वारा उन्नीस सौ तीन में दक्षिण अफ्रीका में अंग्रेजी भाषा में। इंडियन सियोलॉजिस्ट सोशियोलॉजिस्ट उन्नीस सौ पाँच में स्थापित हुआ, श्यामजी कृष्ण वर्मा इसके संस्थापक थे, लंदन में इसकी स्थापना हुई और अंग्रेजी भाषा की पत्रिका थी। युगांतर उन्नीस सौ छह में भूपेंद्र दत्त और बरिंद्र घोष द्वारा कलकत्ता में बंगाली भाषा में। वंदे मातरम वंदे मातरम अंग्रेजी भाषा की पत्रिका थी, पेरिस में ये संपादित हुआ उन्नीस सौ नौ में। लाला हरदयाल और श्यामजी कृष्ण वर्मा इसके संपादक थे। प्रताप उन्नीस सौ दस में गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा कानपुर में हिंदी भाषा में प्रकाशित की गई ये पत्रिका थी। तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।